सब्सक्राइब कीजिए Rajdhani educational group Pachkodia YouTube channel को, बेल आइकन दबाइए लेटेस्ट एजुकेशनल वीडियो सबसे पहले देखने के लिए और डाउनलोड कीजिए हमारा मोबाइल ऐप भी।
चलिए स्टार्ट करने वाले हैं आज के लेक्चर को। आज का जो हमारा टॉपिक है, आज हम पढ़ने वाले हैं MOLLUSCA PHYLUM का क्लासिफिकेशन। ठीक है, आज हम MOLLUSCA संघ के वर्गीकरण के बारे में पढ़ने वाले हैं कि यहाँ पर इस संघ में हमें कितने तरह के वर्गों के बारे में स्टडी करना है, कितने तरह के क्लासेस के बारे में स्टडी करना है, इसके क्लासिफिकेशन का बेस क्या होता है, उन क्लासेस को हमें जो है इंडिविजुअली जो है उसके जनरल करेक्टर्स के साथ साथ एग्जाम्पल्स भी क्या करना है, स्टडी करना है। ठीक है, मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में क्या बताया था, मैंने कल के लाइव सेशन में आपको बताया था बेसिकली किसके बारे में, कल का हमारा टॉपिक था। कल हमने MOLLUSCA के कुछ एक जनरल कैरेक्टर्स के बारे में स्टडी किया था, साथ साथ उसके बायोलॉजिकल प्रोसेस और लाइफ प्रोसेस के बारे में मैंने आपको बताया था। ठीक है, उसी पर्टिकुलर लेक्चर को आज हम कंटिन्यू करने वाले हैं। ठीक है, आज हम पढ़ने वाले हैं MOLLUSCA का क्लासिफिकेशन। देखिए यहाँ पर अगर MOLLUSCA PHYLUM के क्लासिफिकेशन की बात करें तो इसका क्लासिफिकेशन जो है वो किस आधार पर किया जाता है, या फिर वो वो कौन सा बेस होता है, वो कौन सा क्राइटेरिया है जिसके आधार पर जो है इसका क्लासिफिकेशन किया जाता है। मैं पहले आपको ये बताता हूं। देखिए इसका जो क्लासिफिकेशन है, वर्गीकरण है, इसका बेस क्या होता है। इसका बेस जो है समटाइम हम इसमें पाए जाने वाले जो यहाँ पर स्केल्स होते हैं या फिर पाए जाने वाले जो यहाँ पर स्पेशल टाइप के जो स्केल या फिर सल्क जैसे संरचनाएं होती हैं, स्ट्रक्चर्स होते हैं, उसको कंसिडर करते हैं। तो मैंने कहा यहाँ पर समटाइम किसको कंसिडर कर रहे हैं आधार को, स्केल्स। ठीक है, स्केल्स को हिंदी में क्या कहते हैं, स्केल्स को कहा जाता है शल्क। क्या कहते हैं इसको, इसे कहा जाता है सल्क। ठीक है, इसमें अलग अलग प्रकार के स्केल्स प्रेजेंट होते हैं, हम इसकी बात करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ पर जो है बेसिकली एक वाल्व जैसे स्ट्रक्चर मिलेंगे कुछ एक वर्गों में। जब मैं आपको गैस्ट्रोपोडा पढ़ाऊंगा या गैस्ट्रोपोडा के बाद जो बाइवाल्विया या फिर पिलीसाइपोडा क्लास होता है, इसमें हम देखेंगे कि इन वर्गों के कुछ सदस्यों में कपाट जैसे स्ट्रक्चर मिलते हैं, या फिर जिसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है वाल्व। क्या कहते हैं इसे, वाल्व कहते हैं, या फिर यहाँ पे कपाट भी कहा जाता है। ठीक है, तो ये हमारा बेस हो गया। लेकिन इन कपाट के साथ साथ यहाँ पर सम टाइम लोकोमोटरी स्ट्रक्चर जो होता है, मैंने कहा गमन के लिए जो पाए जाने वाले जो भी स्ट्रक्चर्स होते हैं, तो लोकोमोटिव स्ट्रक्चर जो होते हैं या फिर इसे हम कहते हैं गमनांग, या जिसे हम कंसिडर कर सकते हैं, तो गमनांग या फिर लोकोमोटर लोकोमोशन के लिए जो भी स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं उसके आधार पर इसका जो है क्लासिफिकेशन किया जाता है। ठीक है, अब देखते हैं यहाँ पे हमें इस पर्टिकुलर PHYLUM में कितने क्लासेस को स्टडी करना है। देखिए स्केल्स, वाल्व और लोकोमोशन स्ट्रक्चर के बेसिस पे यहाँ पर हमें कितने क्लासेस पढ़ने हैं, यहाँ पे हमें सिक्स क्लासेस के बारे में स्टडी करना है। ठीक है, छह प्रकार के वर्ग के बारे में आपको बताऊंगा।
और ये जो छह वर्ग हैं वो कौन-कौन से हैं पहले हम ये देख लेते हैं, फिर उन सभी वर्गों के बारे में वन बाय वन क्या करेंगे हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। देखिए फर्स्ट ऑफ ऑल जो क्लास मैं आपको बताऊंगा that will about, हम पढ़ेंगे मोनोप्लेकोफोरा। क्या है मैं आपको बताऊंगा मोनोप्लेकोफोरा। ये हमारा जो है फर्स्ट क्लास है, कौन से बेसिकली PHYLUM का, मैंने कहा MOLLUSCA PHYLUM का फर्स्ट क्लास है मोनोप्लेकोफोरा, ठीक है। मोनोप्लेकोफोरा फर्स्ट क्लास है। सेकेंड क्लास देखिए, सेकेंड क्लास हम पढ़ते हैं पॉलीप्लेकोफोरा। क्या है, मैंने कहा हम पढ़ते हैं पॉलीप्लेकोफोरा के बारे में, ठीक है। और पॉलीप्लेकोफोरा के बाद जो हमें थर्ड क्लास पढ़ना होता है ये क्या है, ये होता है बेसिकली स्केफोपोडा। क्या होता है ये, मैंने कहा स्केफोपोडा होता है। स्केफोपोडा के बाद फोर्थ क्लास देखते हैं जिसे हमें इस संघ में पढ़ना है, ये क्या है, मैंने कहा इसे कहा जाता है गैस्ट्रोपोडा। क्या कहते हैं इसे, इसे गैस्ट्रोपोडा कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर हम देख रहे हैं गैस्ट्रोपोडा। उसके बाद फिफ्थ क्लास जो हम पढ़ते हैं इसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहते हैं पिलीसाइपोडा, ठीक है। क्या कहते हैं इसे, पिलीसाइपोडा कहते हैं। और ये जो पिलीसाइपोडा होता है इसी को ही समटाइम हम क्या बोलते हैं, इसी को बायवाल्विया कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं इसको, मैंने कहा इसको बायवाल्विया कह सकते हैं। मैं आपको ये भी बताऊंगा कि यहाँ पे इसको बायवाल्विया क्यों कहा जाता है, ठीक है। लेकिन इससे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं कि जो लास्ट क्लास इस PHYLUM में हमें डिस्कस करना होता है वो कौन सा होता है। मैंने कहा यहाँ पे जो सिक्स क्लास जो होता है इस PHYLUM का वो होता है बेसिकली सिफेलोपोडा। क्या होता है, मैंने कहा ये होता है सिफेलोपोडा, ठीक है। अब देखिए अगर हम सिफेलोपोडा की बात करें तो सिफेलोपोडा वर्ग के सदस्य जो भी होते हैं, मेंबर होते हैं, इसी को ही समटाइम क्या कहते हैं, इसी क्लास को कहा जाता है साइफोनोपोडा। क्या कहते हैं इसे, इसे साइफोनोपोडा भी कहा जाता है। हमने यहाँ पे सिक्स क्लासेस के बारे में डिस्कस किया है स्टूडेंट, और उसका जो आधार था वो आधार क्या था, वो था स्केल्स, मतलब इनमें पाए जाने वाले सल्क, इनमें पाए जाने वाले वाल्व या फिर कपाट, और इनमें पाए जाने वाले जो गमनांग होते हैं या फिर लोकोमोटरी स्ट्रक्चर होते हैं, उसके आधार पर मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से सिक्स क्लासेस हैं जिसके बारे में हमें डिस्कस करना है, ठीक है। देखिए वन मोर टाइम हम देख लेते हैं, इनमें पाए जाने वाले जो क्लासेस होते हैं मोनोप्लेकोफोरा होता है, फिर पॉलीप्लेकोफोरा, उसके बाद हम करते हैं डिस्कस स्केफोपोडा के बारे में। स्केफोपोडा के बाद गैस्ट्रोपोडा होता है, उसके बाद पीलीसाइपोडा, और पीलीसाइपोडा जो है इसी को क्या कहते हैं, बाइवाल्विया क्लास कहते हैं। सिफेलोपोडा, सिफेलोपोडा को कहा जाता है साइफोनोपोडा, ठीक है। मैंने कल के लेक्चर में आपको सिफेलोपोडा, नॉन सिफेलोपोडा के बारे में कहा था। देखिए यहाँ जो सिक्स क्लास है इसे हम क्या कह रहे हैं, इसे हम कह रहे हैं सिफेलोपोडा, मतलब इस सिफेलोपोडा वर्ग के सदस्य के अलावा जो भी अन्य वर्ग के मेंबर होते हैं, दूसरे क्लास के मेंबर होते हैं, उसे हम क्या कह देंगे, मतलब इन पांचों क्लास को हम कह सकते हैं ये सिफेलोपोडा के मेंबर नहीं है, तो हम इसको कह सकते हैं ये फाइव क्लास नॉन सिफेलोपोडा के मेंबर्स होते हैं या नॉन सिफेलोपोड्स होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे जो सिक्स क्लास हो गया, जो सबसे लास्ट क्लास होता है वो कौन सा है, ये है सिफेलोपोडा, ठीक है। हमने ये देखा, ठीक है। यहाँ पर देखिए एक पॉइंट जो आपको मैंने कल भी बताया था कि अगर हम MOLLUSCA PHYLUM जो कि एक second largest phylum of the animal diversity होता है, तो यहाँ पर देखिए इस MOLLUSCA PHYLUM में भी स्पेशली हम किसकी बात करें, स्पेशली यहाँ पे गैस्ट्रोपोडा, यहाँ पे क्लास की बात करते हैं तो गैस्ट्रोपोडा क्लास जो है इसके लिए कहा जाता है it is a first largest class. क्या होता है ये? मैंने कहा ये फर्स्ट लार्जेस्ट क्लास होता है। और इस फर्स्ट लार्जेस्ट क्लास जो है बेसिकली कौन से संघ का होता है, यहाँ पर हम केवल MOLLUSCA संघ की बात कर रहे हैं कि MOLLUSCA संघ का जो फर्स्ट लार्जेस्ट क्लास होता है वो क्या होता है, ये गैस्ट्रोपोडा होता है। ठीक है, हमने यहाँ पे सिक्स क्लास को डिस्कस किया। अब one by one in different type के सिक्स क्लास को जो है इंडिविजुअली वन बाय वन करके क्या करते हैं, स्टडी करने वाले हैं। पहले हम देखेंगे first of all very first class जो आप देख पा रहे हैं यहाँ पर, ये क्या है, ये है मोनोप्लेकोफोरा। ठीक है, तो आइए हम स्टडी करते हैं हमारा जो फर्स्ट क्लास है मोनोप्लेकोफोरा, उसमें कौन से जो है जनरल करेक्टर्स पाए जाते हैं, कौन से एग्जाम्पल पाए जाते हैं, हम ये डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, ये देखिए मैं आपको बताने वाला हूँ हमारा जो फर्स्ट क्लास है ये क्या है, आप देख रहे हैं यहाँ पे है मोनोप्लेकोफोरा। ठीक है, तो अगर हम इस मोनोप्लेकोफोरा की बात करते हैं स्टूडेंट, तो बेसिकली यहाँ पर हमें कौन-कौन से कैरेक्टर दिखाई देते हैं इसे हम डिस्कस करने वाले हैं। देखिए इस मोनोप्लेकोफोरा में जनरली यहाँ पर क्या कहा जाता है, सीधे हम यहाँ पे क्या स्टार्ट करते हैं कि इनके बॉडी की बात करते हैं। ठीक है, इनके बॉडी में पाए जाने वाले, मतलब बॉडी मतलब इसके शरीर में पाए जाने वाले शल्क की बात करते हैं, मतलब स्केल्स की बात करते हैं। ठीक है, इनके बॉडी में जो स्केल्स जैसे शल्क नुमा जो संरचना पाई जाती है, वो शल्क जो है, आप ये स्केल्स बने किससे हैं, मैंने कहा वो बोन्स से बने होते हैं, अस्थियों से बने हो सकते हैं। और इस तरह से बोन्स से बने हुए स्केल्स को क्या कहेंगे, इसे कहा जाएगा क्या, इसे हम कहेंगे बॉनी स्केल। क्या कहेंगे, इसे हम बॉनी स्केल कहेंगे। तो आपने देखा कि यहाँ पे मोनोप्लेकोफोरा में जो भी मेंबर आएंगे, मैंने कहा उसमें आने वाले जो भी सदस्य होते हैं इनके शरीर पर क्या पाए जाते हैं, मैंने कहा स्केल का मतलब होता है शल्क पाए जाते हैं। और ये शल्क कैसे होते हैं, ये बोन से बने होते हैं, इसलिए हम कहते हैं ये बॉनी स्केल्स यहाँ पर क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं जो भी मेंबर इस क्लास में आते हैं। ठीक है, इसके अलावा यहाँ पर देखिए नेक्स्ट पॉइंट, हम अगर इस पॉइंट को डिस्कस करें तो ये कहा जाता है कि मोनोप्लेकोफोरा जो होते हैं स्टूडेंट, बेसिकली इस क्लास में आने वाले जो मेंबर्स होते हैं इनके आप जानते हैं कितने पार्ट्स होते हैं इनके बॉडी के। मैंने प्रीवियस लाइव सेशन में आपको बताया था कि इनके बॉडी के थ्री पार्ट्स होते हैं। हमने हेड मतलब सिर वाले भाग की बात की थी, विसरल हम्प वाले भाग की बात की थी, और साथ साथ हमने जो है अंतरांग कुबर के बाद हमने डिस्कस किया था मांसल पाद के बारे में, जिसे क्या कहते हैं, मस्क्यूलर फुट कहते हैं। ठीक है, अब देखिए यहां पर हम किसकी बात करें, इसके हेड वाले पार्ट की बात करते हैं। मतलब अगर इसके सिर वाले भाग की बात करें तो यहाँ पे सिर वाले भाग में क्या दिखाई देगा, देखिए यहाँ पर जो है इसके हेड वाले पार्ट में या फिर सिर वाले भाग में क्या प्रेजेंट हो सकते हैं, मैंने कहा यहाँ पर इसके हेड वाले पार्ट में नेत्र पाए जाते हैं। ठीक है, मैंने कहा यहाँ पे नेत्र पाए जाते हैं या फिर आईज जो है वो प्रेजेंट हो सकते हैं, बट इन सम मेंबर ये एब्सेंट भी होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे जो है कॉम्प्लेक्स स्टेटमेंट मैं दे सकता हूँ, मैं इसे कह सकते हैं कि यहाँ पर इसके हेड पर नेत्र पाए जा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे सकते हैं बोला है, it may be present, it is present नहीं बोला है, ठीक है। मतलब कुछ एक मेंबर ऐसा होगा जिसमें समटाइम यहाँ पे आईज अब्सेंट भी हो सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये जो है सबसे प्रिमिटिव टाइप के, सबसे आदिम प्रकार के क्या होते हैं, मोलस्कन्स होते हैं, मतलब MOLLUSCA होते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे आइज प्रेजेंट हो सकते हैं, आइज के साथ साथ यहाँ पर जो है इसके हेड पर समटाइम एंटीना भी क्या हो सकते हैं, प्रेजेंट हो सकते हैं। और आप ये जानते हैं एंटीना जो है इसे हम हिंदी में क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है श्रृंगिका, ठीक है। तो इनके हेड पर जो है श्रृंगिका जैसे स्ट्रक्चर एंटीना भी प्रेजेंट हो सकते हैं, आइज भी प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। हमने इसके हेड की बात कर ली है। अब देखिए सीधे हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ लीड करते हैं। हेड के अलावा जो यहाँ पे नेक्स्ट पॉइंट होता है वो क्या होता है, देखिए इस पर्टिकुलर में हम सीधे यहाँ पे एग्जाम्पल की बात करते हैं। इस क्लास में आने वाले जो एग्जाम्पल है जिसके बारे में हमें यहाँ पे स्टडी करना है, एग्जाम्पल कौन सा होता है स्टूडेंट, मैंने कहा यहाँ पर इस क्लास में एक एग्जाम्पल होता है, बेसिकली एक सिंगल एग्जाम्पल की बात करेंगे जिसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है नियोपाइलाइना। और ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ठीक है। क्यों है ये देखिए, मैंने कहा नियोपाइलाइना जो है बेसिकली ये मेंबर है, ये वो जीव है जो कि मोनोप्लेकोफोरा में आएंगे। लेकिन ये जो नियोपाइलाइना होता है स्टूडेंट, बेसिकली इसके बारे में क्या कहा जाता है कि ये जो है एक तरह से कनेक्टिव लिंक होता है। क्या होता है, ये जो नियोपाइलाइना जो कि सदस्य मोनोप्लेकोफोरा वर्ग का है, मैंने कहा it generally act as a connective link. ये क्या होता है, कनेक्टिव लिंक होता है। कनेक्टिव लिंक it means यहां पर हम इसको क्या कहते हैं, इसको कहा जाता है कि ये जो सदस्य है यहाँ पे संयोजक कड़ी की तरह क्या करते हैं, व्यवहार करते हैं। संयोजक कड़ी किस किस के बीच में होते हैं हमें ये पता करना है, ठीक है। देखिए ये जो नियोपाइलाइना होता है कनेक्टिव लिंक तो होता है, लेकिन कनेक्टिव लिंक जो है वो किस किस के बीच में होता है, मैंने कहा ये जो है एनेलिडा PHYLUM की अगर बात करें, किसकी, मैंने कहा अगर हम एनेलिडा PHYLUM की बात करें और इसके साथ साथ मैंने कहा एनेलिडा PHYLUM के साथ साथ यहाँ पे हम MOLLUSCA PHYLUM की बात करें, मोलस्कन्स की बात करें, ठीक है। तो देखिए मैंने कहा यहाँ पे एनेलिडा वर्ग, एनेलिडा जो PHYLUM है उसके सदस्य की बात करें या फिर MOLLUSCA PHYLUM के सदस्य की बात करते हैं, तो ये जो नियोपाइलाइना होता है वो इन दोनों ही PHYLUM के बीच में क्या आ, क्या करता है, मैंने कहा ये कनेक्टिव लिंक की तरह वर्क करता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे कुछ एक करेक्टर्स ऐसे होते हैं जो एनेलिडा PHYLUM से सिमिलरिटीज को, समानता को प्रदर्शित करते हैं, but there are some more character which generally shows the similarities toward the molluscans, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों के ही करेक्टर होते हैं, इसीलिए it generally act as a connective link, जिसे संयोजक कड़ी भी कहते हैं, ठीक है। हमने यहाँ पे ये स्टडी किया। मैं आपको इसी के रिगार्डिंग मैं आपको कह दूं, जैसा कि हमने यहाँ पे प्रीवियस लेक्चर में स्टडी किया था जब मैंने आपको आर्थ्रोपोड्स के बारे में बताया था, ऑर्थ्रोपोड्स में बेसिकली आपने ये देखा था कि मीरोस्टोमेटा में जो एक सदस्य हमने पढ़ा था ऑर्थ्रोपोड में, वो क्या था, किंग क्रैब, ल्यूमिलस, ठीक है। और ल्यूमिलस को हमने क्या कहा था, वो जीवित जीवाश्म होता है, ठीक है। यहाँ पे नियोपाइलाइना को भी क्या कहते हैं कि it is also a living fossil. क्या होते हैं ये, मैंने कहा ये जो है लिविंग फॉसिल ही होते हैं, मतलब जीवित प्रकार के जो है जीवाश्म इसे कंसिडर किया जाता है। तो ये सारे पॉइंट जो हैं आपको मोनोप्लेकोफोरा में क्या करना है, लर्न करना है। बिल्कुल सिंपल से पॉइंट है। पहले आपको ये बताना है कि इस वर्ग के सदस्य में पाए जाने वाले जो भी आ, यहाँ पे जो भी इनके बॉडी की बात करते हैं, इसके शरीर की बात करते हैं, तो इनके शरीर पर क्या होता है, आप यहाँ पे देख रहे हैं कि बॉन्स मतलब बॉनी स्केल प्रेजेंट होते हैं, बॉन से बना हुआ जो है स्केल यहाँ पे पाया जाएगा। इसके हेड की बात करते हैं तो on the head eyes as well as the antennae may be present, present हो सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए सीधे एग्जाम्पल की बात किया मैंने, जो कि क्या था, नियोपेलाना था, which is generally a connective link between the Annelida और MOLLUSCA. यहीं पर मैं आपको डिस्कस कर दूं कि हमने जब प्रीवियस PHYLUM स्टडी किया था ऑर्थ्रोपोडा, वहां पर मैंने एक पेरीपेटस जो कि ऑनिकोफोरा जो बेसिकली क्लास होता है उसका मेंबर था, मैंने कहा कि ये जो एनलिडा है और MOLLUSCA है इसके बीच में तो नियोपेलाना है, लेकिन अगर हम बात करते हैं एनलिडा और ऑर्थ्रोपोडा के बीच में संयोजक कड़ी कौन होता है, तो वो होता है पेरीपेटस, ठीक है। ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, हमें बस इन सब चीज़ों के बीच में डिफ्रेंशिएट करना आना चाहिए, मतलब ये किस तरह से अलग अलग कैरेक्टर्स को शो करते हैं, इसको जो है एक सिस्टमेटिक मैनर में हमें याद होना चाहिए, ठीक है। हमने यहाँ पे फर्स्ट क्लास के बारे में डिटेल में स्टडी किया, अब सीधे हम लीड करते हैं। देखिए यहाँ पे सेकेंड क्लास के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। ये क्या है, मैंने कहा अब हम पढ़ने वाले हैं पॉलीप्लेकोफोरा के बारे में, ठीक है। देखिए अगर यहाँ पर हम पॉलीप्लेकोफोरा मतलब सेकेंड क्लास के बारे में स्टडी करें तो देखिए यहाँ पे क्या कहा जाता है, अब यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं पॉलीप्लेकोफोरा। क्या है हमारा जो नेक्स्ट क्लास है, ये क्या है, ये है पॉलीप्लेकोफोरा। अब देखिए ये जो पॉलीप्लेकोफोरा जो यहाँ पे सेकेंड क्लास है MOLLUSCA का, इसमें हमें कौन कौन से जनरल करेक्टर्स जो है स्टडी करना होता है। देखिए ये कहा जाता है कि इस वर्ग के सदस्य जो होते हैं वो बेसिकली मैंने कहा इनके हेड पर, अगर इसमें भी बात करें कि इनके हेड पर भी क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा इनके हेड पर भी क्या प्रेजेंट हो सकते हैं, आइज प्रेजेंट हो सकते हैं, नेत्र पाए, और नेत्र के साथ साथ यहाँ पर समटाइम क्या प्रेजेंट हो सकता है, यहाँ पे एंटीना या फिर श्रृंगिका के समान जो है स्ट्रक्चर प्रेजेंट हो सकते हैं, ठीक है। मैंने कहा प्रेजेंट हो सकते हैं। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं, अगर हम इसके बॉडी की बात करें तो यहाँ पर भी हम किसकी बात करते हैं, इसके बॉडी पर हम यहाँ पे इस पे जो पाए जाने वाले स्केल्स की बात करते हैं। किसकी बात कर रहे हैं, यहाँ पर इनके बॉडी पे पाए जाने वाले सल्क की बात करते हैं। किसकी बात कर रहे हैं, स्केल्स की बात कर रहे हैं, ठीक है।
लेकिन देखिए यहाँ पर जो स्केल होते हैं वो किससे बने होते हैं? ये जो स्केल्स होते हैं वो कैल्शियम से बने होते हैं। किससे? मैंने कहा ये जो स्केल्स होते हैं वो कैल्शियम से बने हुए स्केल्स पाए जाते हैं, ठीक है, कैल्सीफाइड स्केल्स कहते हैं। तो इनके शरीर पर कैल्शियम से बने हुए सल्क पाए जाते हैं, ठीक है। अब सीधे एक यहाँ पे एग्जाम्पल के थ्रू समझने की कोशिश करते हैं। एक सिंगल एग्जाम्पल यहाँ पे हम कंसिडर करेंगे, वो कौन सा होगा? पॉलीप्लेकोफोरा में जो एग्जाम्पल हम ले रहे हैं ये है काइटन। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है काइटन। देखिए काइटन के बारे में क्या स्पेशल पॉइंट है, ये कहा जाता है कि काइटन का जो बॉडी है ना, मैंने कहा काइटन का जो बॉडी है वो बेसिकली किस सल्क से बने होंगे? मैंने कहा ये कैल्शियम से बने हुए स्केल्स इसमें क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। मतलब कैल्शियम से बने हुए सल्क पाए जाते हैं, इसके बारे में तो हमने यहाँ पे ही डिस्कस कर लिया था। लेकिन यहाँ पर कहा जाता है कि यहाँ पे जो कैल्शियम के स्केल्स की, मतलब ये जो सल्कों की जो संख्या है, या फिर हम ये कहें कि ये जो प्लेट लाइक जो कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं कैल्शियम के प्लेट से बने हुए कुछ एक यहाँ पे सल्क पाए जाते हैं, इनकी संख्या कितनी होती है बताएं आप मुझे? यहाँ पे आठ होती है। कितनी होती है? आठ प्रकार के कैल्शियम के प्लेट्स यहाँ पे पाए जाते हैं। और ये जो प्लेट्स होते हैं वो किस तरह से अरेंज होते हैं? मैंने कहा यहाँ पर जो प्लेट्स होते हैं ये बेसिकली अनुदैर्ध्य रूप से क्या होते हैं, अरेंज होते हैं। देखिए अनुदैर्ध्य का मतलब क्या होता है? मैंने कहा इसे कहा जाता है लॉन्गिट्यूडनल। कैसे होते हैं ये? मैंने कहा ये लॉन्गिट्यूडनल वे में क्या होते हैं, अरेंज होते हैं, ठीक है। ये आपको स्पेशल पॉइंट लर्न करना था काइटन के बारे में। काइटन जो है basically belong to which class? मैंने कहा it generally belong to the Polyplacophora of the Mollusca phylum, ठीक है। हमने यहाँ पे इतने सारे जनरल करेक्टर के बारे में देखा और इतना ही जरा डिटेल में हमें स्टडी नहीं करना, मैंने कहा इतना ही सफिशिएंट होता है। अब सीधे लीड करते हैं हमारा जो पॉलीप्लेकोफोरा के बाद जो यहाँ पे थर्ड क्लास होता है वो क्या होता है आप सभी जानते हैं। ये हम पढ़ते हैं यहाँ पे थर्ड क्लास के बारे में। और थर्ड क्लास जो होता है इसे क्या कहते हैं स्टूडेंट? इसे कहा जाता है स्केफोपोडा। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है स्केफोपोडा, ठीक है। यहाँ पे मैं आपको स्केफोपोडा में आने वाले जो भी सदस्य होते हैं, जो भी मेंबर होते हैं, मैं आपको इसके बारे में बताऊंगा। फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये बात करते हैं कि स्केफोपोडा जो है बेसिकली यहाँ पर क्या होता है कि इस प्रकार के जो क्लास होते हैं इसमें आने वाले जो भी मेंबर्स होते हैं, सदस्य होते हैं, इनके हेड पर क्या प्रेजेंट होता है? इनके हेड पर आइज तो प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे स्पेशल करेक्टर है, देखिए आइज तो प्रेजेंट होते हैं लेकिन आइज के साथ साथ यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, नेत्र के साथ साथ इसके सिर पर एक विशेष प्रकार का एंटीना प्रेजेंट होता है। और इस विशेष प्रकार के एंटीना को, स्पेशल टाइप ऑफ एंटीना को क्या कहते हैं, इसे कहते हैं प्रीहेंसाइल एंटीना। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है प्रीहेंसाइल एंटीना कहते हैं। प्रीहेंसाइल एंटीना, प्रीहेंसाइल का मीनिंग क्या होता है? मैंने कहा यहां पर प्रीहेंसाइल का मीनिंग होता है कुंडलित। क्या कहते हैं इसे?
इसे कहा जाता है प्रीहेंसाइल जो है कुंडलित होता है, जिसे हम इंग्लिश में कह सकते हैं ये क्वाइल्ड होते हैं। क्या होते हैं ये? मैंने कहा ये क्वाइल्ड होते हैं, ठीक है। यहाँ पे प्रीहेंसाइल टाइप के एंटीना प्रेजेंट होता है और ये जो एंटीना है इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम श्रृंगिका कहते हैं। सम टाइम जो है मैंने कहा यहाँ पर क्या प्रेजेंट हो सकता है इसके हेड पर, आइज के साथ साथ यहाँ पर प्रीहेंसाइल टाइप के श्रृंगिका या कुंडलित प्रकार के जो यहाँ पे ये जो एंटीना होते हैं ये क्या हो सकते हैं, प्रेजेंट हो सकते हैं। लेकिन अब डायरेक्टली लीड करते हैं कि ऐसा कौन सा मेंबर है जिसमें ये कैरेक्टर जो है वो प्रेजेंट होता है। मैंने कहा यहाँ पर जो मेंबर है, यहाँ पे जो एग्जाम्पल कंसीडर कर रहे हैं इस स्केफोपोडा क्लास का, उसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है डेंटिलियम। क्या कहते हैं? ये जो मेंबर है इस क्लास का स्केफोपोडा का, ये क्या है, डेंटिलियम होता है, ठीक है। अब यहाँ पे इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि डेंटिलियम जो है इसका कॉमन नेम क्या होता है, ठीक है। डेंटिलियम को ही कहा जाता है स्टूडेंट एलिफेंट टस्क सेल। क्या कहते हैं इसे? इसे कहा जाता है एलिफेंट टस्क सेल कहते हैं, ठीक है। अब देखिए एलिफेंट टस्क सेल कहा गया, लेकिन यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट तो मैंने आपको बताया था प्रीहेंसाइल किसका पाया जाना, प्रीहेंसाइल एंटीना लाइक स्ट्रक्चर का पाया जाना। अगर हम इसके हेड की बात करें, सपोज मैंने कहा ये हेड है, ठीक है, और ये हेड है, ठीक है, इस पे मैंने कहा ये आइज प्रेजेंट है, और अगर यहाँ पे हम एंटीना की बात करते हैं तो एंटीना कैसा है, मैंने कहा कुंडलित रूप से पाया जाएगा, ठीक है। नॉर्मल कंडीशन में एंटीना कुछ ऐसे प्रेजेंट है, ठीक है। यहाँ पर ये जो है क्वाइलिंग लाइक जो है एंटीना इस तरह से यहाँ पे कुंडलन दर्शाते हुए इस तरह से यहाँ पे क्या होता है, इसके हेड पे एंटीना प्रेजेंट होता है। ये डेंटिलियम जो है यहाँ पे सदस्य है स्केफोपोडा का, जिसके बारे में आपको बता रहा हूँ। और इसे जो है कॉमनली इसका सामान्य नाम क्या होता है आप मुझे बताएं, इसे कहते हैं एलिफेंट टस्क सेल कहा जाता है, ठीक है। हमने यहाँ पे three classes which generally belong to the Mollusca phylum उसके बारे में डिस्कस किया। अब देखिए, अब मैं आपको बताने वाला हूँ फोर्थ क्लास के बारे में, जो कि क्या होता है, जो कि होता है गैस्ट्रोपोडा। क्या होता है? गैस्ट्रोपोडा होता है। अब हम डायरेक्टली डिस्कस करते हैं गैस्ट्रोपोडा क्लास के बारे में कि आखिर गैस्ट्रोपोडा क्लास जो है हमारा फोर्थ क्लास जो होता है, इसमें हमें कौन-कौन से जनरल करेक्टर जो है पता होना चाहिए। हम यहाँ पे गैस्ट्रोपोडा के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है। अब देखिए ये जो गैस्ट्रोपोडा है, जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया कि ये जो है first largest class of the Mollusca phylum होता है, MOLLUSCA संघ का सबसे बड़ा वर्ग होता है। क्यों? क्योंकि अब जो है इवोल्यूशन के सीक्वेंस में गैस्ट्रोपोड जो होते हैं अन्य दूसरे जो वर्ग के सदस्य होते हैं उससे ज़्यादा विकसित होते हैं, मोस्ट एडवांस टाइप के कैरेक्टर को रखते हैं। क्यों? क्योंकि आप जानते हैं अगर हम इसमें पर्टिकुलर इस PHYLUM में पाए जाने वाले जो भी मेंबर्स होते हैं उसके सदस्यों के अगर हम बॉडी पार्ट्स की बात करें तो आपको पता है थ्री बॉडी पार्ट्स होते हैं। हेड होता है, ठीक है, हेड के अलावा जो है विसरल हम्प मतलब अंतरांग कुबर होते हैं और मस्कुलर फुट मतलब मांसल पाद पाए जाते हैं, ठीक है। ये तीनों प्रकार के जो बॉडी पार्ट्स होते हैं, शरीर के जो खंड होते हैं, वो इस वर्ग के सदस्य, मतलब किस वर्ग के सदस्य, मैंने कहा ये जो गैस्ट्रोपोडा वर्ग के सदस्य होते हैं इसमें हमें स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, या फिर ये कहें कि ये क्लियरली विजिबल होते हैं, डिफ्रेंशिएटेड होते हैं, ये स्पष्ट रूप से विभेदित देखे जाते हैं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, वेरी फर्स्ट पॉइंट जो हमें इस गैस्ट्रोपोडा में पढ़ना होता है वो क्या है, मैंने कहा अगर इस वर्ग में आने वाले सदस्यों के बॉडी पार्ट्स की बात करें तो मैंने कहा अब पहली बार होने वाला है कि यहाँ पे ये ऐसा क्लास है जिसके बॉडी पार्ट्स में अगर ये तीनों पार्ट्स की बात करें, ये कौन कौन से होते हैं, मैंने कल के लेक्चर में भी आपको बताया था। बेसिकली हमने क्या देखा था कि ये जो बॉडी पार्ट होता है ये कौन कौन से हैं, मैंने कहा ये हो सकता है इसमें हेड, क्या हो सकता है इसमें, इसमें हेड हो सकता है। हेड के साथ साथ जो नेक्स्ट बॉडी पार्ट देखा था अपन ने, ये क्या था, ये था विसरल हम्प। क्या था ये, ये विसरल हम्प था। विसरल हम्प के साथ साथ यहाँ पे क्या प्रेजेंट होता है, मैंने कहा ये होता है मस्क्यूलर हम्प। क्या होता है, मैंने कहा मस्कुलर फुट प्रेजेंट होता है, ठीक है। मस्कुलर फुट जो यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं ये भी यहाँ पे थर्ड पार्ट कंसिडर किए जाते हैं, ठीक है। और ये तीनों पार्ट को अगर हम देखें, मैंने कहा ये सिर होता है, विसरल हम्प को क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है अंतरांग कुबर। क्या कहते हैं इसे, इसे कह सकते हैं अपन अंतरांग कुबर, ठीक है। और यहाँ पर जो मस्कुलर फुट होता है जो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, आपको पता है ये लोकोमोशन के लिए क्या होते हैं, पाए जाने वाले कुछ एक स्ट्रक्चर होते हैं, ठीक है। हमने स्नेल के जो हाइपोथेटिकल डायग्राम जिसके बारे में कल डिस्कस किया था, तो मस्कुलर फुट किस तरह से यहाँ पे वेंट्रल पार्ट पे, अधर वाले भाग पे प्रेजेंट होता है, उसके बारे में आपको बताया था। देखिए अब यहाँ पे अगर मांसल पाद या मस्कुलर फुट की बात करते हैं स्टूडेंट, तो बेसिकली ये जो है लोकोमोशन के लिए रिस्पॉन्सिबल तो होता है, लेकिन इसे हमने कहा, इसे हिंदी में क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है मांसल पार्ट, ठीक है। तो ये जो तीनों तरह के जो बॉडी पार्ट्स होते हैं, शरीर के खंड होते हैं, वो यहाँ पर गैस्ट्रोपोडा के मेंबर्स में क्या होते हैं, मैंने कहा ये जो है बेसिकली स्पष्ट रूप से क्या होते हैं, डिफ्रेंशिएटेड होते हैं। क्या होते हैं, मैंने कहा ये जो है डिफ्रेंशिएटेड होते हैं। डिफ्रेंशिएटेड का मीनिंग क्या होता है, मैंने कहा ये इसमें स्पष्ट रूप से विभेदित होते हैं। मैंने कहा ये क्या होते हैं, ये क्लियरली डिस्टिंक्टली क्या होते हैं, स्पष्ट रूप से विभेदित होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये पॉइंट जो है हमने क्या किया है, स्टडी किया, मतलब आसानी से दिखाई देंगे आप जो है इसके मेंबर को देख के ये पहचान पाएंगे कि हाँ ये इसका हेड वाला पार्ट है, ये इसका विसरल हम्प होता है और ये इसका मांसल पाद या मस्कुलर फुट होता है, क्लियरली दिखाई देंगे आपको, ठीक है। हमने ये पार्ट्स की बात की। अब देखिए नेक्स्ट पार्ट की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पर गैस्ट्रोपोडा में जो नेक्स्ट करेक्टर होता है वो क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पर आपने प्रीवियस लेक्चर में कुछ एक स्पेशल टाइप के करेक्टर के बारे में स्टडी किया था। मैंने आपको बताया था कुछ एक स्ट्रक्चर होते हैं जिसे क्या कहते हैं, इसे रेडुला कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे रेडुला कहते हैं। आप जानते हैं कि ये जो रेडुला होते हैं ये क्या होते हैं, मैंने कहा ये जो रेडुला है ये इनके मुख में पाए जाने वाले, माउथ में पाए जाने वाले, या फिर ये कह सकते हैं कि ये भोजन के अंतर्ग्रहण के अंग होते हैं, जिसके बारे में मैंने आपको कल बता दिया है, ठीक है। रेडुला के साथ साथ हमने कल जो है एक स्पेशल टाइप के कैरेक्टर के बारे में देखा था, एक जैविक प्रक्रिया, एक बायोलॉजिकल प्रोसेस के बारे में आपको बताया था। वो क्या था, मैंने कहा इसे कहा जाता है टॉर्सन। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं टॉर्सन। और अगर हम इस रेडुला और इस टॉर्सन की बात करें तो ये रेडुला और टॉर्सन दोनों ही प्रकार के जो स्पेशल करेक्टर होते हैं वो यहाँ पे इस ही सदस्य में मिलते हैं, मतलब इसी पर्टिकुलर गैस्ट्रोपोडा के मेंबर्स में मिलते हैं। अन्य किसी भी वर्ग के सदस्य में ये दोनों स्पेशल करेक्टर अभिलाक्षणिक गुणधर्म नहीं देखे जाते हैं, ठीक है। मैंने कहा presence of the radula like structure as well as the biological process that is known as torsion is the only characteristics of the gastropod, ठीक है। It will absent in the all the rest of the classes, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैंने आपको क्या बताया, नेक्स्ट पॉइंट हम डिस्कस करते हैं। लास्ट पॉइंट यहाँ पे जनरल कैरेक्टर में ये क्या है, अगर हम इसके लार्वल स्टेज की बात करते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पे जो लार्वल स्टेज की बात करें, यहाँ पे अगर हम लार्वा अवस्था की बात करते हैं तो मैंने कहा यहाँ पे वेलिगर लार्वा होता है, ठीक है। कौन सा होता है, मैंने कहा यहाँ पे वेलिगर लार्वा होता है। अगर यहाँ पे लार्वल स्टेज प्रेजेंट है तो मैंने आपको कल भी बताया था यहाँ पे एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट मतलब भ्रूणीय प्रकार का जो परिवर्धन होता है वो कैसा होगा, ये अप्रत्यक्ष प्रकार का होगा, मतलब इसे हम क्या कहेंगे, इनडायरेक्ट टाइप का एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट कहेंगे, ठीक है। देखिए मैंने आपको थ्री स्पेशल कैरेक्टर जो कि यहाँ पे गैस्ट्रोपोडा में देखने को मिलता है उसके बारे में बताया। चलिए अब सीधे लीड करते हैं इसके एग्जाम्पल की तरफ, ठीक है। यहाँ पर हम इसके क्या देख रहे हैं, एग्जाम्पल देख रहे हैं कि आखिर कौन कौन से एग्जाम्पल हैं जिसे हमें यहाँ पर क्या करना है, स्टडी करना है, ठीक है। देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल, फर्स्ट एग्जाम्पल है पाइला। क्या है ये, पाइला है। पाइला जो है बेसिकली इसे कॉमनली क्या कहते हैं, इसे हम कहते हैं एप्पल स्नेल। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है एप्पल स्नेल। एप्पल स्नेल का मीनिंग क्या होता है, सेब घोंगा। इसका कॉमन नेम होता है पाइला का, ठीक है। हमने यहाँ पे first member which generally belong to the Gastropoda class उसके बारे में डिस्कस किया। अब देखिए अगर यहाँ पे सेकेंड मेंबर की बात करें, पाइला के अलावा क्या होता है स्टूडेंट, मैंने कहा पाइला जो है ये फर्स्ट मेंबर है जिसे हमने एप्पल स्नेल बोला। इसके बाद जो नेक्स्ट एग्जाम्पल हम पढ़ते हैं ये होता है एप्लाइसिया। क्या होता है आप मुझे बताएं, ये क्या है, मैंने लिखा है एप्लाइसिया। एप्लाइसिया यहाँ पे सेकेंड मेंबर होता है, लेकिन अगर इसके कॉमन नेम की बात करते हैं, इसके सामान्य नाम की बात करते हैं तो एप्लाइसिया जो है इसका कॉमन नेम क्या होता है, मैंने कहा इसका कॉमन नेम जो होता है वो होता है सी हेयर। क्या होता है ये, मैंने कहा इसे कहा जाता है सी हेयर। सी हेयर क्यों कहते हैं, बेसिकली इसका कॉमन नेम सी हेयर बोल देंगे या फिर हिंदी में इसे कहेंगे, इसे समुद्री खरगोश कहते हैं। क्या कहते हैं इसे, से समुद्री खरगोश कहते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये बहुत ज़्यादा रैपिडली मूवमेंट को शो करते हैं, बहुत तेज़ी से गति दर्शाते हैं, तो समुद्री खरगोश या फिर समुद्री खरहा कह सकते हैं, ठीक है। थर्ड एग्जाम्पल की बात करते हैं। थर्ड एग्जाम्पल है हमारा लाइमेक्स, ठीक है। तो हम लाइमेक्स के बारे में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। लाइमेक्स को क्या कहा जाता है, हमारा थर्ड एग्जाम्पल जो हम देख रहे थे बेसिकली लाइमेक्स के बारे में देख रहे थे कि लाइमेक्स का जो है कॉमन नेम क्या होता है, ठीक है। लाइमेक्स को क्या कहा जाता है, इसे कहते हैं स्लोएस्ट इनवर्टिब्रेट। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है स्लोएस्ट इनवर्टिब्रेट कहते हैं, ठीक है। ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसे क्या कहा जाता है, स्लोएस्ट इनवर्टिब्रेट कहा जाता है, ठीक है। जैसा कि मैंने आपको तीनों एग्जाम्पल के बारे में बताया था, हमने पाइला के बारे में, एप्लिसिया के बारे में, इसके साथ साथ लाइमेक्स के बारे में स्टडी किया है। लाइमेक्स को क्या कह सकते हैं, स्लोएस्ट इनवर्टिब्रेट कह सकते हैं। स्लोएस्ट इनवर्टिब्रेट का मतलब क्या है, इसका मतलब यह है कि ये सबसे धीमे चलने वाले जो अकशेरुकी प्रकार के जीव होते हैं वो कंसीडर किए जाते हैं, ठीक है। तो हमने यहाँ पे थ्री बेसिक एग्जाम्पल के बारे में डिस्कस कर लिया है। अब सीधे लीड करते हैं कि हमें और दूसरे कौन से क्लासेस हैं जिसके बारे में स्टडी करना है, ठीक है। देखिए इसके बाद हम स्टडी करते हैं इसका जो फिफ्थ क्लास होता है, जिसे क्या कहते हैं स्टूडेंट, इसे कहा जाता है पीलीसाइपोडिया। कहते हैं इसे कहा जाता है पीलीसाइपोडिया कहा जाता है, या इसे हम क्या कह सकते हैं, इसे ही कहा जाता है बायवाल्विया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम पीलीसाइपोडिया की बात करते हैं तो बेसिकली ये जो पीलीसाइपोडिया या फिर जो इसे ही क्या कहते हैं, इसे बायवाल्विया भी कहा जाता है। तो ये बायवाल्विया क्यों कहते हैं, हम इसके बारे में भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर बेसिकली पहले ये बात कर लेते हैं कि बायवाल्विया क्यों कहते हैं। यहाँ पर बेसिकली बाय जो है क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, यहाँ पे बाय जो है वो टू को रिप्रेजेंट करता है, और वाल्विया जो है वो क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने कहा वाल्विया इसमें पाए जाने वाले वाल्व्स को रिप्रेजेंट करता है, मतलब कपाट जैसे कुछ एक संरचनाएं होते हैं। तो यहाँ पे ये कहा जाता है कि इसमें कपाट जो होते हैं वो कितने होते हैं, दो होते हैं, उनकी संख्या कितनी होती है, दो होती है। इसीलिए हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ये जो पिलीसाइपोडा होता है इसे हम इसमें चूंकि दो तरह के वाल्व प्रेजेंट होते हैं इसीलिए क्या कहा जाता है, इसे बाइवाल्विया कहा जाता है, ठीक है। अब सीधे यहाँ पे लीड करते हैं कि पिलीसाइपोडिया जो है इसके कौन कौन से कैरेक्टर्स को हमें यहाँ पे जो है यहाँ पे क्या करना है, स्टडी करना है। देखिए फर्स्ट कैरेक्टर जो मैंने आपको बताया था ये बिल्कुल गैस्ट्रोपोडा में जो हमने पढ़ा उसके जस्ट अपोजिट होता है, ठीक है। मैंने आपको उसमें क्या कहा था कि इनके जो बॉडी पार्ट्स की अगर बात करते हैं, बॉडी पार्ट कितने होते हैं, मैंने आपको बताया था बॉडी पार्ट जो होते हैं वो थ्री होते हैं, ठीक है। कौन कौन से होते हैं, मैंने कहा था इसमें हेड होता है, इसके साथ साथ यहाँ पे विसरल हम्प होता है, ठीक है। यहाँ पे विसरल हम्प को मतलब अंतरांग कुबर को मैंने वीएच से रिप्रेजेंट कर दिया है, ठीक है। और वीएच के साथ साथ यहाँ पर और क्या था, मैंने कहा यहाँ पर मस्क्यूलर फुट भी होता है। क्या होता है, मस्क्यूलर फुट भी प्रेजेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे देखते हैं कि अगर इसके बॉडी पार्ट्स की बात कर रहे हैं तो ये तीनों पार्ट जो होते हैं वो इसमें डिफ्रेंशिएटेड नहीं होते हैं, ठीक है। आपको जस्ट अपोजिट बोलना है। हमने गैस्ट्रोपोडा पढ़ा था तो वहां पर हमने देखा था कि ये तीनों पार्ट जो होते हैं उसमें स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, विभेदित होते हैं, डिफ्रेंशिएटेड होते हैं। लेकिन यहाँ पे ये सारे पॉइंट क्या देखने को मिल रहे हैं, अपोजिट देखने को मिल रहे हैं, ठीक है। तो मैंने कहा इट इज नॉट डिफ्रेंशिएटेड. ये क्या होते हैं, ये जो है डिफ्रेंशिएटेड नहीं होते हैं, मतलब स्पष्ट रूप से विभेदित नहीं होते हैं, ठीक है। हमने ये स्टडी किया। इसके बाद हमें कौन से पॉइंट स्टडी करने होते हैं, यहां पर अगर हम एक तरह के बायोलॉजिकल प्रोसेस की बात करें या फिर जैविक क्रियाओं के बारे में बात करते हैं, जिसे क्या कहा जाता है, इसे हम कहते हैं रेडुला, ठीक है। आपको मैंने बता रखा है कि रेडुला क्या है, और साथ साथ यहाँ पे हम बात करते हैं टॉर्सन की। किसकी बात कर रहे हैं, टॉर्सन। तो ये दोनों स्पेशल कैरेक्टर की बात करते हैं तो ये यहाँ पर जो बायवाल्विया क्लास होता है यहाँ पर ये अब्सेंट होते हैं, मतलब ये अनुपस्थित होते हैं, पाए नहीं जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऐसे पॉइंट हैं जो बताता है कि हाउ पिलीसाइपोडिया या फिर बेसिकली ये जो बायवाल्विया होते हैं is different from the is Different from the Gastropoda class, ठीक है। तो ये हमने स्टडी किया। इसके साथ साथ यहाँ पे हम क्या स्टडी करने वाले हैं कि अगर हम इसमें लार्वल स्टेज की बात करें, किस स्टेज की, अगर हम यहाँ पे किसकी बात करें, लार्वल स्टेज की बात करें, तो यहाँ पे कौन कौन से लार्वल स्टेज यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, लार्वा अवस्था यहाँ पे हमें देखने को मिलते हैं। तो बेसिकली ये क्या होते हैं, यहाँ पर दो प्रकार के लार्वा की बात करेंगे। एक तो क्या होता है बेसिकली, एक तो हमने देखा वेलिगर, ठीक है, ये जो है वेलिगर लार्वा होता है। इसके साथ साथ यहाँ पर क्या प्रेजेंट होता है, ग्लोकाइडियम लार्वा भी पाया जाता है। कौन सा लार्वा, मैंने कहा यहाँ पे ग्लोकाइडियम लार्वा भी प्रेजेंट होता है और वेलिगर लार्वा भी क्या होता है, प्रेजेंट होता है। तो इसलिए हम क्या कहते हैं, इसमें एम्ब्रियोनिक डेवलपमेंट जो है वो इनडायरेक्ट टाइप का होगा, ठीक है। ये सारे पॉइंट जो है हमें कहाँ स्टडी करना होता है, ये जो है बाइवाल्विया क्लास में स्टडी करना होता है। अब सीधे यहाँ पर हम डिस्कस करते हैं इसके एग्जाम्पल के बारे में कि आखिर कौन कौन से एग्जाम्पल हमें यहाँ पे जो है पिलिसाइपोडिया या फिर बाइवाल्विया क्लास में स्टडी करना होता है, ठीक है। इसका देखिए फर्स्ट एग्जाम्पल की बात करें, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है यूनियो। क्या कहते हैं इसे, इसे यूनियो कहा जाता है, ठीक है। सेकेंड एग्जाम्पल जो है इसी क्लास का, ये क्या होता है, ये होता है टेरेडो, ठीक है। हम यहाँ पे टेरेडो की बात करेंगे तो यूनियो हो गया, सेकेंड एग्जाम्पल क्या हो गया, टेरेडो हो गया। टेरेडो के साथ साथ यहाँ पे स्नेल की ही एक वेराइटी होती है, प्रजाति होती है, इसे हम कहते हैं पिंक टेडा, ठीक है। यहाँ पे ये जो पिंक टेडा है इसका आर्थिक महत्व भी बहुत ज़्यादा होता है, इकोनॉमिकली ये क्या होते हैं, बहुत ज़्यादा जो है कंसिडर किए जाते हैं, इनका बहुत बड़ा महत्व होता है। क्यों, हम इसकी भी बात करेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पे बेसिक थ्री एग्जाम्पल को जो है इस क्लास में कंसीडर किया है। फर्स्ट क्या था, यूनियो था, सेकेंड क्या है टेरेडो, और थर्ड क्या बताया मैंने आपको, पिंक टेडा बताया, ठीक है। अगर हम यहाँ पे यूनियो की बात करें, यूनियो को क्या कहा जाता है, इसका कॉमन नेम होता है फ्रेश वाटर। क्या होता है, मैंने कहा इसका कॉमन नेम यहाँ पे हम स्टडी करते हैं, इसे कहा जाता है फ्रेश वाटर मसल। क्या कहते हैं इसे, फ्रेश वाटर मसल कहते हैं। और यहाँ पर जो ये मसल है, इस टर्म का मतलब क्या होता है, कुछ एक सीप या फिर सीपी जैसी कुछ संरचनाएं पाई जाती हैं जो यहाँ पे यूनियो को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। मैंने कहा यहाँ पर बेसिकली जब यूनियो का आप डायग्राम देखते हैं तो उनमें जो है कुछ आउटर प्लेट या फिर सीपी जैसी या मसल जैसी कुछ एक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, जिसके अंदर इनका जो है इंटरनल कंटेंट जो है, आंतरिक जो भी संरचनाएं होती हैं वो पाई जाती हैं, लेकिन वो ढकी होती हैं, कवर्ड होती हैं किससे, इस सीप या फिर मसल जैसी स्ट्रक्चर से क्या होती है, कवर्ड होती है, ठीक है। तो इसे स्वच्छ जलीय सीप कहते हैं या फिर फ्रेश वाटर मसल कहते हैं, ठीक है। हम यहाँ पे स्टडी करते हैं कि पिंक टेडा जो होता है इसे क्या कहा जाता है। पिंक टेडा जो है इसे हम कॉमनली ये ये जो इसका सामान्य नाम होता है मैं आपको ये बताने वाला हूँ, इसे कहते हैं पर्ल ओएस्टर। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है पर्ल ओएस्टर कहते हैं। पर्ल ओएस्टर जो होता है वो क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पर पर्ल ओएस्टर का मीनिंग क्या है, यहाँ पे बेसिकली ये मोती जैसे कुछ एक स्ट्रक्चर्स होते हैं, मोती जैसे कुछ उत्पाद या फिर प्राइमरी प्रोडक्ट को क्या करते हैं, फॉर्म करते हैं, या फिर हम ये कहें कि इस पिंक टेडा प्रजाति जो है इसमें बेसिकली जो कवच पाया जाता है, अगर इसमें पाए जाने वाले सेल की बात करते हैं, ठीक है, तो ये जो सेल होता है वो बहुत ज़्यादा मैंने कहा उच्चतम कोटि का होता है या बेस्ट टाइप का होता है। इसीलिए इस सेल से हमें क्या मिलता है, इस सेल से जनरली हमें मोती मिलते हैं या ऑयस्टर जो हमें मिलते हैं। और इसी बेसिस पे, इसी आर्थिक महत्व के आधार पर यह कहा जाता है कि पिंक्टेडा जो होते हैं उसमें जो सेल होता है वो बेसिकली उससे हमें मोती मिलता है, इसीलिए क्या कहेंगे इसे, इसे पर्ल ऑयस्टर कहा जाता है, ठीक है। तो ये तीन एग्जाम्पल जो है हमें किस क्लास में पढ़ना होता है, मैंने कहा ये जो है थ्री एग्जाम्पल्स हमें पिलीसाइपोडिया या फिर हमें बाइवाल्विया क्लास में पढ़ना होता है, ठीक है। अब सीधे लीड करते हैं, हमारा जो नेक्स्ट क्लास है वो क्या है हम ये देखने वाले हैं। नेक्स्ट क्लास जो हमारा लास्ट क्लास है और ये हम पढ़ने वाले हैं कौन से क्लास के बारे में, हमारे जो सिक्स क्लास है स्टूडेंट, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है सिफेलोपोडा। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे कहा जाता है सिफेलोपोडा, ठीक है। सिफेलोपोडा के बारे में कौन-कौन से करेक्टर हमें यहाँ पे स्टडी करने हैं, हम सीधे इसकी बात कर लेते हैं। सिफेलोपोडा क्लास के जो भी मेंबर्स होते हैं वो कहाँ पाए जाते हैं, मैंने कहा ये समुद्री जल में पाए जाते हैं, मतलब मेराइन वाटर में मिलते हैं या फिर सी वाटर में मिलते हैं, ठीक है। ये तो बिल्कुल कैजुअल सा पॉइंट है, लेकिन स्पेशल पॉइंट क्या है, स्पेशल पॉइंट ये है कि इस क्लास के मेंबर में एक विशेष प्रकार की ग्रंथि पाई जाती है, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है इंक ग्लैंड। क्या कहते हैं इसे, इसे इंक ग्लैंड कहते हैं, स्याही ग्रंथि कहते हैं। लेकिन ये इंक ग्लैंड का यहाँ पे वर्क क्या होता है हम ये देख लेते हैं। ये जो इंक ग्लैंड है इनमें बेसिकली किस कार्य को संपादित करते हैं, कौन से स्पेशल टाइप के जो है वर्क्स को परफॉर्म करते हैं। तो बेसिकली ये जो है इसके, इसके इस पर्टिकुलर जो वर्ग है इसमें पाए जाने वाले सुरक्षा और आक्रमण की दृष्टि से पाए जाने वाले कुछ एक स्ट्रक्चर होते हैं जो यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। मैंने कहा it is responsible for the offence and defence. किसके लिए, मैंने कहा ये जो है ऑफेंस एंड डिफेंस के लिए क्या होते हैं, रेस्पॉन्सिबल होते हैं। ऑफेंस का मतलब क्या होता है, ऑफेंस का मतलब होता है आक्रमण करना, ठीक है। डिफेंस का मीनिंग क्या होता है, डिफेंस का मतलब होता है सुरक्षा करना। तो मैंने कहा ये जो है ऑफेंस और डिफेंस के लिए पाए जाने वाले क्या होते हैं, मैंने कहा स्ट्रक्चर होते हैं, जिसे क्या कहते हैं, इंक ग्लैंड या फिर इसे स्याही ग्रंथि कहा जाता है, ठीक है। हम यहाँ पे सीधे इसके एग्जाम्पल की तरफ लीड करते हैं। यहाँ पे हमें कौन सा एग्जाम्पल जो है इस सिफेलोपोडा क्लास में स्टडी करना होता है, ये होता है ऑक्टोपस। क्या होता है, मैंने कहा यहां पर ऑक्टोपस के बारे में क्या करते हैं, स्टडी करते हैं, ठीक है। लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इसे सिफेलोपोडा क्यों कहा जाता है या सिफेलोपोडा क्लास का मीनिंग क्या है, ठीक है। यहां देखिए सिफेलोपोडा क्लास का मीनिंग क्या होता है, यहां पर जो सिफेलो टर्म होता है वो क्या रिप्रेजेंट करता है, यहाँ पे सिफेलो टर्म जो है हेड को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। और ये जो पोडा होता है इसमें पाए जाने वाले पाद या फिर फिट को रिप्रेजेंट करता है। तो यहाँ पे ये कहा जाता है कि इसमें पाए जाने वाले फिट या फिर जो पैर जैसे स्ट्रक्चर होते हैं उसके हेड पर प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए क्या कहते हैं इसे, इसे सिफेलोपोडा कहते हैं। जनरली यहाँ पे फिट जो प्रेजेंट होते हैं वो इसके हेड पर प्रेजेंट होते हैं, इसीलिए हम क्या कहते हैं इसे, सिफेलोपोडा कहते हैं। अब सीधे इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं ऑक्टोपस की, कि ऑक्टोपस में हमें कौन से स्ट्रक्चर या फिर इसके स्ट्रक्चर को देखते हैं ताकि इसके जो भी जनरल करेक्टर्स को हम अच्छे से स्टडी कर पाएं। इसके स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते हैं, ठीक है। ऑक्टोपस हमें कैसे दिखाई देते हैं, लेकिन आपको इतना पता है कि ऑक्टोपस जो है इसमें आर्म्स कितने होते हैं। यहाँ पे ऑक्टो जो है क्या रिप्रेजेंट करता है, ऑक्टो टर्म जो है यहाँ पे 8 को रिप्रेजेंट करता है, 8 को दर्शाता है, ठीक है। और यहाँ पे 8 क्या होते हैं, मैंने कहा यहाँ पर 8 जो है आर्म्स प्रेजेंट होते हैं। क्या होते हैं, 8 आर्म्स प्रेजेंट होते हैं, 8 प्रकार की जो है भुजाएं इसमें हमें देखने को मिलती है, ठीक है। और इन भुजाओं का वर्क क्या होता है, इन आर्म्स का वर्क क्या होता है, इसका वर्क होता है लोकोमोशन। क्या होता है, लोकोमोशन होता है। हालांकि कभी-कभी जो गमन है या लोकोमोशन है वो किससे देखने को मिलेगा, मैंने कहा यहाँ पर इसमें पाए जाने वाले जो बॉडी का थर्ड पार्ट होता है जिसे हम मस्कुलर फुट कहते हैं या फिर मांसल पाद कहते हैं, उससे भी गमन होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जो ऑक्टोपस होता है इसमें 8 आर्म्स प्रेजेंट होते हैं, 8 भुजाएं पाई जाती हैं जो कि लोकोमोशन के लिए क्या है, रिस्पॉन्सिबल है। इसके एक सिंगल डायग्राम के थ्रू इसके कैरेक्टर्स को हम स्टडी करते हैं। मैंने कहा ऑक्टोपस का जो है एक आउटर डायग्राम हम बना रहे हैं ताकि इसके कैरेक्टर्स को हम क्या कर पाएं, स्टडी कर पाएं, ठीक है। यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पे ऑक्टोपस के डायग्राम को यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं। मैंने कहा इसमें यहाँ पर नंबर ऑफ आर्म्स को बताने से पहले यहाँ पे इसके आईज वगैरह को रिप्रेजेंट करते हैं हम। मैंने कहा ये इसके आईज हो गई, ठीक है। और साथ साथ मैंने कहा ये पर्टिकुलर पार्ट जो होता है ये कौन सा पार्ट है, मैंने कहा ये पार्ट जो है इसका हेड वाला पार्ट होता है, लेकिन ये जो पार्ट होता है इसका एंटीरियर पार्ट इसका बॉडी है, ठीक है। क्या है इसका, बॉडी है, ठीक है। और यहाँ पर इसके आर्म्स की बात करें कि आर्म्स जो है कहाँ प्रेजेंट होते हैं, मैंने कहा इसी पर्टिकुलर पार्ट से 8 प्रकार की भुजाएं जो हैं अराइज होती हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो आपको ये वाला भाग दिख रहा है ये क्या होता है, मैंने कहा ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रही है ये आईज है। क्या है ये, आईज है। और यहाँ से हम आर्म्स की बात करते हैं कि आखिर ये भुजाएं जो होती हैं 8 प्रकार की किस तरह से जो है पाई जाती हैं, हम इसकी बात कर रहे हैं। ये देखिए ये इसका फर्स्ट आर्म हो गया, ये इसका सेकेंड आर्म हो गया, ये थर्ड हो गया, ये हो गया फोर्थ, यहाँ पे ये फिफ्थ नंबर का हो गया, ये सिक्स नंबर का हो गया, ठीक है। यहाँ पे एक आर्म्स बना रहे हैं और ये हो गया इसका लास्ट आर्म, ठीक है। यहाँ पे नंबर ऑफ आर्म्स कितने दिख रहे हैं आपको, 8 दिखाई दे रहे हैं। हम ये भी देखेंगे कि ये जो आर्म्स होते हैं इसे क्या कहा जाता है। मैंने कहा ये क्या है, ये आर्म्स होते हैं, ठीक है। और इन पाए जाने वाले जो स्पेशल टाइप के 8 आर्म्स होते हैं which are responsible for the locomotion, इसे क्या कहते हैं, इसे कहते हैं हेक्टोकोटाइल। क्या कहते हैं इसे, मैंने कहा इसे कहते हैं हेक्टोकोटाइल आर्म्स कहते हैं। और ये जो आर्म्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है किस प्रोसेस के लिए, मैंने कहा ये जो हेक्टोकोटाइल आर्म्स होते हैं ये रिप्रोडक्शन के लिए क्या होते हैं, हेल्पफुल होते हैं। ये किस में हेल्पफुल होते हैं, मैंने कहा ये रिप्रोडक्शन या फिर जनन में क्या करते हैं, सहायता करते हैं। हेक्टोकोटाइल आर्म्स यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब देखिए इसके स्ट्रक्चर को, ऑक्टोपस के स्ट्रक्चर को वन मोर टाइम हम यहाँ पे स्टडी करने वाले हैं। मैंने कहा ये इस पर क्या प्रेजेंट है, आईज प्रेजेंट है। ये इसका पर्टिकुलर हेड वाला पार्ट है जिस पर ये आई प्रेजेंट होता है, लेकिन आप ये देख रहे हैं कि इसके हेड वाले पार्ट से क्या जुड़ा हुआ है, फिट जुड़ा हुआ है, इसीलिए मैंने कहा इसे क्या कहते हैं, सिफेलोपोडा कहा जाता है, ठीक है। लेकिन इसके साथ साथ मैंने कहा एट टाइप्स के आर्म प्रेजेंट होते हैं और इस आर्म के लिए जो टेक्निकल टर्म मैंने यूज़ किया है वो क्या है, मैंने कहा इसे कहा जाता है हेक्टोकोटाइल आर्म। और ये जो हेक्टोकोटाइल आर्म होता है वो किसके लिए रिस्पॉन्सिबल है, जनन की प्रक्रिया के लिए यहाँ पे क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। इस क्लास में जो सबसे इंपॉर्टेंट करेक्टर था उनमें से एक ये भी था कि इसमें क्या प्रेजेंट होते हैं, मैंने कहा इसमें इंक ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं। और इस इंक ग्लैंड से क्या होने वाला है, मैंने कहा ये अपने आप को जो है सुरक्षा भी प्रदान करते हैं और साथ साथ जो है कभी-कभी शिकार पे आक्रमण करने के लिए भी इसको इंक ग्लैंड को यूज में लेते हैं, ठीक है। हमने इतने सारे करेक्टर जो हैं सिफेलोपोडा में पढ़ा, उससे पहले पहले हमने यहाँ पे क्या पढ़ा था, हमने यहाँ पे बायवाल्विया क्लास को पढ़ा था। तो इसी के साथ हमने जो MOLLUSCA PHYLUM में जो सिक्स क्लासेस होते हैं, छह वर्ग के बारे में जो हमें पढ़ना होता है, उसके एग्जाम्पल के साथ साथ हमने इसके जनरल करेक्टर्स को भी क्या किया, स्टडी किया। इसी के साथ MOLLUSCA PHYLUM क्या हो जाता है, एंड हो जाता है, ठीक है। लेकिन आज हम इसके MOLLUSCA PHYLUM के बाद जो नेक्स्ट PHYLUM होता है वो क्या होता है, इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा को भी हम आज ही स्टार्ट करने वाले हैं। उसके बारे में जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है या कुछ एक जनरल करेक्टर्स होते हैं, हम इसी लेक्चर में ही क्या करेंगे, स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे MOLLUSCA PHYLUM उसका क्लासिफिकेशन क्या हो गया है, एंड हो गया है। और हमारा जो बिल्कुल फ्रेश PHYLUM है, जो बिल्कुल फ्रेश टॉपिक है वो क्या है, ये है इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा के बारे में जो भी बेसिक बातें हैं हम इस क्लास में डिस्कस करने वाले हैं। हमारा PHYLUM क्या है, हमारा नेक्स्ट PHYLUM है, हम नेक्स्ट PHYLUM की ओर लीड करते हैं, ये है इकाइनोडर्मेटा, ठीक है। इकाइनोडर्मेटा जो है इसके जनरल करेक्टर्स को स्टडी करने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा में इकाइनो जो है टर्म क्या रिप्रेजेंट करता है, डर्मा वर्ड का मतलब क्या होता है, एटा जो है वो क्या रिप्रेजेंट करता है। इसका मतलब इसके जनरल करेक्टर्स को पहचानने का तरीका एक ये भी है कि इसको जो है सब टर्म्स में हम क्या कर लें, डिवाइड कर लें, सेगमेंट में डिवाइड कर लें और उसके मीनिंग को समझने की कोशिश करें, ठीक है। देखिए ये बात करते हैं कि इकाइनोडर्मेटा जो है, यहाँ पे इकाइनो जो है इसका मीनिंग क्या होता है, इकाइनो का मीनिंग होता है स्पाइंस। क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पे इकाइनो का मीनिंग होता है स्पाइंस। स्पाइंस को ही क्या कह सकते हैं, स्पाइंस को ही यहाँ पे हम कह सकते हैं स्पाइक्यूल्स। क्या कह सकते हैं, स्पाइक्यूल्स कह सकते हैं, ठीक है। और स्पाइक्यूल्स को ही क्या कह सकते हैं, मैंने कहा यहाँ पर ट्यूबरकल कह सकते हैं। किस क्या कहते हैं, मैंने कहा इसी को ट्यूबरकल कहते हैं, ठीक है। स्पाइंस भी बोला, स्पाइक्यूल्स भी बोला, इसके साथ साथ हमने इसको ट्यूबरकल भी बोला है, ठीक है।
अब देखिए इकाइनो का हमने मीनिंग समझा, अब हम ये समझते हैं कि यहाँ पे डर्मा का मीनिंग क्या होता है। डर्मा का मीनिंग बेसिकली यहाँ पे डर्मा जो है वो स्किन को रिप्रेजेंट करते हैं, मतलब यहाँ पे ये इसके त्वचा को क्या करते हैं, रिप्रेजेंट करते हैं। स्पाइंस का मतलब होते हैं कंटिकाएं या फिर इनमें पाए जाने वाले कांट या फिर या कांटे जैसे स्ट्रक्चर्स होते हैं। और यहाँ पे ट्यूबरकल जो है उसका मीनिंग क्या होता है हिंदी में, इसे कहा जाता है कुछ एक गांठ जैसे स्ट्रक्चर, ठीक है। हम इसके बारे में डिटेल में स्टडी करेंगे कि कौन कौन से स्पाइंस प्रेजेंट होते हैं, उन स्पाइन इनमें पाए जाने वाले जो भी स्पाइंस होते हैं उसका कट सेक्शन भी हम देखेंगे, उसका डायग्राम भी हम स्टडी करेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जो आपको ये एटा टर्म दिख रहा है, यहाँ पर देखिए अगर ये पर्टिकुलर एटा जो होता है अगर किसी भी टर्म के बाद में एज ए सफिक्स लगता है, ठीक है, अगर अनुलग्न के रूप में यहाँ पे अगर एटा अगर लगा हुआ होता है तो ये किसको रिप्रेजेंट करता है, ये एनिमल को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। इसका मतलब क्या होता है, एनिमल होता है। और अगर फाइटा लगा होता है तो वो पादप को रिप्रेजेंट करता है, प्लांट को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। अब देखिए यहां पर हमने देखा कि इकाइनो जो है इसका मीनिंग था स्पाइंस, ठीक है, डर्मा का मीनिंग होता है स्किन, और एटा क्या होते हैं, एनिमल्स होते हैं। इसका मतलब ये हो गया कि काइनोडर्मेटा PHYLUM या इस संघ में जो भी एनिमल्स आएंगे, जो भी जीव आएंगे, उनके त्वचा पर क्या पाए जाते हैं, मैंने कहा उनके त्वचा पर कांटे पाए जाते हैं, स्पाइंस पाए जाते हैं, कंटिकाएं क्या होती हैं, प्रेजेंट होती हैं, ठीक है। तो ये इसका क्या हो गया, one of the best important character हो गया, जिसको हम इसके मॉर्फोलॉजी, उसके बाह्य आकार की एक्सटर्नल करेक्टर के आधार पर क्या कर सकते हैं, ऑब्जर्व कर सकते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर इन बेसिक करेक्टर के साथ हम अब स्टडी करने वाले हैं कि इसमें जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है, मतलब वर्गीकरण का आधार जो है हमें इसमें देखना है। कुछ एक वेरिएशन ऐसे देखने को मिलेंगे वर्गीकरण के आधार में जो इससे पहले वाले PHYLUM में बिल्कुल नहीं आते, ठीक है। हमारा जो अब नेक्स्ट टॉपिक है इस PHYLUM के बारे में जो है ये हम पढ़ने वाले हैं, इसका बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, ठीक है। अगर हम यहाँ पे बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन की बात करें, मतलब यहाँ पे वर्गीकरण के आधार की बात करें, तो मैंने यहाँ पे बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन को रिप्रेजेंट किया है बीओसी से। इसका मतलब क्या होता है, वर्गीकरण का आधार, बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन। और वेरी फर्स्ट जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन यहाँ पे देख रहे हैं ये क्या है, मैंने कहा ये होता है इसका बेसिकली जो यहाँ पे शारीरिक संगठन का स्तर होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, इसे हम एलओओ से रिप्रेजेंट करते हैं। इसका मीनिंग क्या होता है, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होता है। और ये अपने जो भी जैविक की क्रियाएं होते हैं, बायोलॉजिकल एक्टिविटीज होती हैं, वो किस लेवल पे परफॉर्म करते हैं, किस लेवल पे संपन्न करते हैं, मैंने कहा ये अंगतंत्र लेवल पे जो है इसको परफॉर्म करते हैं, इसीलिए क्या कहते हैं इसे, इसे इसमें जो है basically organ system level of organisation पाया जाता है। कौन सा, मैंने कहा यहाँ पर organ system level of organisation पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए सेकेंड जो होता है इसमें बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, ये क्या होता है, लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन के बाद हम यहाँ पे बॉडी प्लान के बारे में पढ़ते हैं। किसके बारे में, बॉडी प्लान के बारे में। बॉडी प्लान जो है बिल्कुल एज यूजुअल जो आप जानते हैं, इससे प्रीवियस PHYLUM में भी आपने क्या किया था, स्टडी किया था। इसमें जो बॉडी प्लान होता है वो होता है basically tube with in tube. क्या होता है, मैंने कहा ये बेसिकली क्या होता है, ट्यूब विद इन ट्यूब प्रकार के होते हैं, नलिका के अंदर नलिका प्रकार का होता है, ठीक है। थर्ड जो होता है हमारा यहाँ पे बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन, ये होता है इसका बॉडी वॉल। क्या होता है, इसका बॉडी वॉल होता है। बॉडी वॉल को ही क्या कहते हैं, मैंने कहा इसी को ही जर्म लेयर कहते हैं। जर्म लेयर को मैंने यहाँ पे जीएल से रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। और ये कैसे होते हैं, मैंने कहा ये त्रिकोणिक प्रकार के होते हैं, तीन प्रकार के जर्म लेयर होते हैं। आपको पता है इसे हम क्या कहेंगे, ट्रिप्लोब्लास्टिक कहेंगे, त्रिकोणिक प्रकार के क्या कहेंगे, जीव कहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट क्लासिफिकेशन को हम स्टडी करने वाले हैं और यहाँ पे जो है वेरिएशन देखने को मिलता है, ठीक है। और ये क्या है, अब हम पढ़ने वाले हैं बॉडी कैविटी के बारे में। किसके बारे में, अगर हम यहाँ पे देह गुहा, बॉडी कैविटी कोई और क्या कहते हैं, इसी को सिलोम कहा जाता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर सिलोम के बारे में स्टडी करें तो ये इसमें जो सिलोम प्रेजेंट होता है इससे पहले आने वाले PHYLUM में प्रेजेंट नहीं थे, ठीक है। ऐसा कहा जाता है कि ये यूसिलोमेट तो होते हैं, इसमें सत्य प्रकार के गुहा तो पाए जाते हैं, लेकिन सत्य प्रकार के गुहा में यूसिलोमेट में भी यहाँ पे कौन सा सिलोम प्रेजेंट होता है, मैंने कहा यहाँ पर एंटेरोसिलोम होता है। क्या होता है, मैंने कहा यहाँ पर जो है जो सिलोम प्रेजेंट होते हैं उसे क्या कहा जाता है, इसे एंटेरोसिलोम कहा जाता है। एंटेरोसिलोम का मतलब ये होता है कि ये जो एंटेरोसिलोम है वो बेसिकली सबसे अति विकसित प्रकार के गुहा माना जाता है, या फिर इसे जो है मोस्ट एडवांस टाइप के गुहा कंसिडर करते हैं, सिलोम कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे स्टडी कर रहे हैं कि ये जो सबसे अति विकसित प्रकार का गुहा है वो उद्विकास के कड़ी में, इवोल्यूशन के सीक्वेंस में सबसे पहले एंटेरोसिलोम किस PHYLUM में देखा गया था, मैंने कहा ये जो एंटेरोसिलोम टाइप का जो गुहा है ये बेसिकली इकाइनोडर्मेटा में देखा गया था। तो ये इंपॉर्टेंट करेक्टर है इसका, ठीक है, जो कि दूसरे PHYLUM से वेरिएशन को शो करते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए हम नेक्स्ट करेक्टर पढ़ते हैं, यहाँ पे बॉडी कैविटी के बाद इसके हम पढ़ते हैं सिमेट्री के बारे में, ठीक है। यहाँ पर अगर हम सिमेट्री को डिस्कस करें कि यहाँ पे इसका सिमेट्री कैसा होता है, मतलब इसके सममिति के बारे में हम डिस्कस करते हैं, तो इसका सिमेट्री कैसा होता है। मैंने कहा यहाँ पे ये जो है कैसे होते हैं, यहाँ पे ये जो है स्टार पॉइंट मार्क कर रहा हूँ क्योंकि ये यहाँ पर भी क्या करते हैं, वेरिएशन शो करते हैं। ऐसा कहा जाता है कि in the members of Echinodermata क्या होता है, इनके लार्वल अवस्था में बात करें, इनके जो लार्वल स्टेज होता है, लार्वा अवस्था में बात करें तो मैंने कहा यहाँ पर लार्वा स्टेज जो होता है, इनका लार्वल जो स्टेज होता है, इसमें कौन सी सिमेट्री होती है, मैंने कहा यहाँ पे बायलेटरल सिमेट्री होती है, ठीक है। यहाँ पे इसके लार्वा अवस्था में कौन सी सिमेट्री है, मैंने कहा यहाँ पे इसके लार्वा अवस्था में बायलेटरल सिमेट्री है। और ये जो लार्वल स्टेज जो है जब चेंज हो जाता है किसमें, मैंने कहा जब ये वयस्क अवस्था में चेंज हो जाते हैं, एडल्ट स्टेज में क्या हो जाएंगे, एडल्ट स्टेज में जब ये चेंज हो जाते हैं, वयस्क अवस्था में चेंज हो जाते हैं, तो ये जो इसका बायलेटरल सिमेट्री है वो किसमें चेंज हो जाएगा? मैंने कहा ये चेंज हो जाएगा बेसिकली रेडियल सिमेट्री में। किसमें? ये रेडियल सिमेट्री में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पे इस एक पर्टिकुलर PHYLUM में दो अलग अलग प्रकार की जो है सिमेट्री या फिर यहाँ पे सममिति यहाँ पे देखने को मिल रहा है। और ये क्या है, आप यहाँ पे देख सकते हैं, मैंने कहा यहाँ पे सिमेट्री जो होता है लार्वल स्टेज में कोई और है और यहाँ पे एडल्ट स्टेज इनके वयस्क अवस्था में क्या होता है, कुछ और होता है, ठीक है। लार्वल स्टेज में जो ये द्विपार्श्व प्रकार के सममित होते हैं वो चेंज हो जाते हैं सीधे ही वयस्क अवस्था में आने पर, इसमें क्या हो जाता है, रेडियल सिमेट्री हो जाता है, ठीक है। हमने ये पॉइंट डिस्कस कर लिया। इसके साथ जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है हमने सिमेट्री तक पढ़ लिया है। इसके बाद जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है आप जानते हैं इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है नोटोकॉर्ड। क्या कहते हैं इसे? इसे नोटोकॉर्ड कहा जाता है। अगर हम यहाँ पे नोटोकॉर्ड की बात करें, ठीक है, यहाँ पे पृष्ठ रज्जु की बात करते हैं, नोटोकॉर्ड की बात करते हैं। नोटोकॉर्ड क्या होता है? मैंने कहा यहाँ पर जो नोटोकॉर्ड है वो क्या होता है, एब्सेंट होता है। तो नोटोकॉर्ड एब्सेंट है तो हम इसे क्या कह देंगे, इसे हम कह देंगे नॉन कॉर्डेट। क्या कह देंगे इसे? इसे हम कह सकते हैं नॉन कॉर्डेट कह सकते हैं, ठीक है। और लास्ट पर्टिकुलर जो बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन होता है ये क्या होता है, मैंने कहा अगर हम यहाँ पे सेगमेंटेशन की बात करें, ठीक है, यहाँ पे खंडी भवन की बात करते हैं, सेगमेंटेशन के प्रोसेस की बात करें इकाइनोडर्मेटा PHYLUM में, तो क्या यहाँ पे सेगमेंटेशन प्रेजेंट होगा? तो यहाँ पे ये कहा जाता है कि इस पर्टिकुलर PHYLUM में सेगमेंटेशन क्या होता है, एब्सेंट होता है, ठीक है। इसी के साथ हमने जो भी बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन मतलब वर्गीकरण के आधार में जो भी पॉइंट्स पढ़ने होते हैं जो कि एनसीईआरटी में गिवन होते हैं उसके बारे में क्या कर लिया है, स्टडी कर लिया। यहाँ पर टू स्पेशल पॉइंट देखने को मिले थे आपको। ये क्या, मैंने कहा अगर सिमेट्री की बात करें तो यहाँ पे वेरिएशन दिखता है और साथ साथ इसके सिलोम में भी पहली बार उद्विकास की कड़ी में सबसे अति विकसित प्रकार का जो सिलोम होता है जिसे हम एंटेरोसिलोम कहते हैं, ये पहली बार देखा गया था। तो ये एंटेरोसिलोम जो है पहली बार इकाइनोडर्मेटा में देखा गया, लेकिन इसके बाद जो भी यहाँ पे PHYLUM पढ़ते हैं इकाइनोडर्मेटा के अलावा जब हम पढ़ेंगे यहाँ पे हेमिकॉर्डेटा, हेमिकॉर्डेटा के साथ यहाँ पढ़ेंगे कॉर्डेटा, तो इन तीनों में भी क्या होता है, इन तीनों में ही एंटेरोसिलोम क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, अति विकसित प्रकार का गुहा क्या होता है, पाया जाता है, ठीक है। अब देखिए इसके बाद हम स्टडी करते हैं इसके नेक्स्ट कैरेक्टर की तरफ। यहाँ पे हम पढ़ने वाले हैं नेक्स्ट कैरेक्टर क्या होगा, इसके कुछ एक स्पेशल कैरेक्टर की बात करते हैं जो कि यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा में पाया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए मैं यहाँ पे बताने वाला हूं, अगर स्टार फिश की बात करें, किसकी बात करें, अगर हम यहाँ पे स्टार फिश की बात करते हैं जो इसी ही पर्टिकुलर जो है PHYLUM का क्या होता है, मेंबर होता है, सदस्य होता है, हम उसकी बात करने वाले हैं, ठीक है। यहाँ पे स्टार फिश का हम एक प्रॉपर डायग्राम देखेंगे कि वो स्टार फिश जो है हमें डोर्सल सरफेस से कैसा दिखाई देता है, वेंट्रल सरफेस से कैसा दिखाई देता है, ठीक है। मतलब यह है कि पृष्ठ भाग से कैसे दिखते हैं, अधर भाग से हमें कैसे दिखते हैं, उससे हमें बहुत सारे जनरल करेक्टर्स जो होते हैं स्टार फिश में वो भी हमें मालूम चलेगा। तो हमारा अब नेक्स्ट टॉपिक क्या है, हम पढ़ने वाले हैं कुछ एक स्पेशल करेक्टर जो कि किसके होते हैं, जो कि स्टार फिश के होते हैं, ठीक है। ये जो स्टार फिश में पाए जाने वाले जो कुछ स्पेशल करेक्टर होते हैं, मैं आपको ये बताने वाला हूं कि ये स्टार फिश में कौन-कौन से स्पेशल करेक्टर हमें देखने को मिलता है। इसके लिए हम यहाँ पे इसका एक डायग्राम बनाते हैं और ये जो डायग्राम बना रहा हूँ इसके किस सरफेस को बताता है, मैं यहाँ पे ही लिख रहा हूँ कि ये जो हम फिगर बना रहे हैं फिगर ए, ठीक है, यहाँ पे जो फिगर ए है ये स्टार फिश के डॉर्सल सरफेस को बताता है, ठीक है। मतलब ये जो है किस सरफेस को, मैंने कहा यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किस सरफेस की, डॉर्सल सरफेस की, मतलब इसके हम पृष्ठ भाग की बात कर रहे हैं, ठीक है, पृष्ठ सतह की बात कर रहे हैं। यहाँ पे इसके पृष्ठ सतह पर यहाँ पे बेसिकली क्या होगा, कुछ एक पोर लाइक स्ट्रक्चर इस तरह से प्रेजेंट होता है जिसे हम क्या कहते हैं, इसका एनस होता है, ठीक है, ये इसका गुदा मार्ग है। और इसके साथ साथ अगर हम इसके स्ट्रक्चर बनाएं तो मैंने कहा ये कुछ इस तरह से यहाँ पे स्टारफिश क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। आपको ये भी पता है कि स्टारफिश में अगर हम यहाँ पे नंबर ऑफ आर्म्स की बात करें, ठीक है, यहाँ पे आर्म्स कितने होते हैं, भुजाओं की संख्या कितनी होती है स्टारफिश में, आप जानते हैं स्टारफिश में भुजाओं की संख्या फाइव होती है। कितनी होती है, पांच प्रकार की यहाँ पे भुजाएं हमें देखने को मिलती है, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए तो कहते हैं कि इसमें रेडियल सिमेट्री तो होता है, रेडियल में भी कौन से सिमेट्री होता है, पेंटा रेडियल, पंच अरीय सममिति के बारे में हमने प्रीवियस जब हमने इसके कुछ एक बेसिक लेक्चर के बारे में स्टडी किया था वहां पर मैंने आपको बताया था बेसिस में ही कि आर्म्स कितने होते हैं, फाइव होते हैं, इसीलिए हम कहते हैं इसमें पेंटा रेडियल सिमेट्री होता है, ठीक है। तो ये मैंने एनएस बनाया है, एनएस के साथ साथ मैं अब क्या बनाने वाला हूं कि ये जो फाइव टाइप्स के जो आर्म्स होते हैं हम इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है। मैंने कहा ये टू आर्म्स हो गए, यहाँ पे इसका थर्ड आर्म्स बना रहा हूँ, इसके थर्ड आर्म की बात कर रहे हैं कि ये जो है बेसिकली क्या हो गए, ये इसके थर्ड आर्म हो गए, ठीक है। यहाँ पे कितने आर्म्स बनाने हैं हमें, हमें यहाँ पे बेसिकली फाइव आर्म्स बनाने हैं। और ये कौन से आर्म्स हो गए, मैंने कहा ये जो आर्म है ये इसका बेसिकली कौन सी भुजा है, यहाँ पे हमने फोर आर्म्स बना दिए और ये जो है इसके लास्ट जो है आर्म को बना रहे हैं जो कि बेसिकली इसकी पांचवी भुजा को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। ये देखिए मैंने ये जो डायग्राम बताया है ये किसका है, ये डोर्सल सरफेस को, या फिर इसी को हम ये कह सकते हैं एब ओरल सरफेस, क्या कह सकते हैं इसको, मैंने कहा ये जो है इसका एब ओरल सरफेस होता है जिसका मैंने यहाँ पे डायग्राम रिप्रेजेंट किया है, ठीक है। यहाँ पर बीच में जो स्ट्रक्चर आपको कुछ एक पोर जैसे स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं, इसे क्या कहते हैं, इसे एनस कहा जाता है। क्या कहा जाता है इसे, इसे इसका गुदा मार्ग कहा जाता है। और यहाँ पर जो इसके आर्म्स होते हैं, हम इसकी बात करें बेसिकली ये भुजाएं को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये आर्म्स हो गए इसके। और इनके भुजाओं पर क्या पाया जाएगा, इनके भुजाओं पर जो है अनियमित प्रकार के उभार पाए जाते हैं या फिर इरेगुलर क्या पाए जाते हैं, प्रोजेक्शंस पाए जाते हैं। उस अनियमित प्रकार के उभार को क्या कहते हैं, यहाँ पर देखते हैं। यहाँ पे बेसिकली हम क्या कर रहे हैं कि इसके जो यहाँ पे आर्म्स प्रेजेंट है, इसके यहाँ पे भुजाओं पे कुछ इस प्रकार के क्या प्रेजेंट होते हैं, कुछ इस प्रकार के जो है बेसिकली अनियमित उभार पाए जाते हैं।
और इस अनियमित उभार को क्या कहा जाता है? मैंने कहा इस अनियमित उभार को जो है स्पाइंस कहते हैं। क्या कहते हैं इसे? इसे ही स्पाइंस कहते हैं, जो कि इनके भुजाओं पर क्या होता है, प्रेजेंट होता है, ठीक है। मैंने कहा इनके आर्म्स पे पाए जाने वाले इस एक पर्टिकुलर अनियमित उभार को हम क्या कहते हैं, स्पाइंस कहते हैं, ठीक है। ये स्पाइंस होगी जिसे हम क्या कहते हैं, कांटे या कंटिकाओं के समान कुछ एक स्ट्रक्चर होते हैं। स्पाइंस को ही क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं ट्यूबरकल। क्या कहते हैं इसे? इसे ही कहा जाता है ट्यूबरकल भी कहते हैं, या फिर इसे गांठ जैसे स्ट्रक्चर कहा जा सकता है, ठीक है। यहां पर देखिए इन सभी कैरेक्टर के साथ साथ यहां पर वन मोर कैरेक्टर के बारे में पढ़ेंगे कि यहां पे जब हम डोर्सल सरफेस की बात करते हैं स्टारफिश के लिए, तो यहां पे डोर्सल सरफेस पे ही कुछ इस प्रकार की स्ट्रक्चर हमें दिखाई देते हैं, जो कि इस इकाइनोडर्मेटा PHYLUM का एक विशिष्ट गुणधर्म है, एक स्पेशल कैरेक्टर होता है। ये क्या है, देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से क्या होते हैं, स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं, और इस स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, मैंने कहा ये जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है इस स्ट्रक्चर को हम क्या कहते हैं, यहां पर इस स्ट्रक्चर को कहा जाता है क्या, इसे कहते हैं चालनी नलिका। क्या कहते हैं इसे? इसे चालनी नलिका कहते हैं, या फिर इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है सीव ट्यूब। क्या कहते हैं इसे? इसे या तो हम सीव ट्यूब कह सकते हैं, या सीव ट्यूब के साथ साथ इसे हम कहते हैं, सबसे टेक्निकल टर्म जो यूज करते हैं इसे कहा जाता है मेड्रीपोराइट। क्या कहा जाता है इसे? मैंने कहा इसे कहा जाता है मेड्रीपोराइट, जो कि इसके डोर्सल सरफेस पृष्ठ भाग पर ही पाया जाएगा, ठीक है। यहां पर ये जो सीव ट्यूब है या फिर ये जो मेड्रीपोराइट होता है इसका वर्क क्या होता है, तो आपको इतना पता होना चाहिए कि ये जो इकाइनोडर्मेटा PHYLUM है इसमें एक संवहन तंत्र पाया जाता है जिसे क्या कहते हैं, जल संवहन तंत्र कहते हैं, ठीक है। वाटर वेस्कुलर सिस्टम कहा जाता है, जो कि यहाँ पे इकाइनोडर्मेट्स में क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं। तो हम इसी के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। अगर यहाँ पे स्टार फिश में पाए जाने वाले इस मेड्रीपोराइट और सीव ट्यूब की बात करें तो यहां से जो भी वाटर इनके मेड्रीपोराइट या सीव ट्यूब में क्या करता है, एंटर करता है, ठीक है। जो भी वाटर या फिर जल के जो अणु होते हैं इसके मेड्रीपोराइट में क्या करेंगे, एंटर करेंगे, तो वो जो जल है वो छना हुआ जल जो होता है इस मेड्रीपोराइट से, इससे चालनी नलिका से कहां पहुंचेगा, इनके वाटर वेस्कुलर सिस्टम में पहुंचता है, ठीक है। इस टॉपिक में इसके वाटर वेस्कुलर सिस्टम की भी बात करेंगे, वहां पे एक पाथवे बताऊंगा कि किस तरह से यहाँ पे जो है वाटर वेस्कुलर सिस्टम में जल इनके जो है बॉडी से क्या करता है, सर्कुलेट होता है, परिसंचरण को दर्शाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, जो जहाँ पे बेसिकली डिफरेंट टाइप्स के स्टूडेंट के माइंड में मिसकंसेप्शन रहता है कि अगर हम यहाँ पे वाटर कैनाल सिस्टम की बात करें तो वाटर कैनाल सिस्टम स्पंज का क्या है, स्पेशल करेक्टर है। जल नाल तंत्र के बारे में हमने पॉरीफेरा PHYLUM, जिसे हम स्पंज भी कहते हैं, वहां पे स्टडी किया था। यहाँ पे इकाइनोडर्मेटा में वाटर वेस्कुलर सिस्टम होता है, जल संवहन तंत्र होता है, ठीक है। और जल संवहन तंत्र में जो वाटर एंटर करेगा वो किससे करेगा, इसी सीव ट्यूब और मेड्रीपोराइट से छना हुआ वाटर जो है उसके वाटर वेस्कुलर सिस्टम में क्या करता है, एंट्री करता है, ठीक है। तो हमने इसके डोर्सल सरफेस का डायग्राम देखा। अब यहाँ पे स्टारफिश का एक और डायग्राम हम देखने वाले हैं जो उसके अधर सतह का है, मतलब उसके वेंट्रल सरफेस का होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पर अगेन यहाँ पे डायग्राम बनाने वाले हैं किसका, स्टारफिश का ही है, लेकिन यहाँ पर ये जो पोर आपको दिखाई दे रहा है, ये जो छिद्रनुमा जो आपको स्ट्रक्चर दिखाई दे रहे हैं, जो पोरस स्ट्रक्चर है, ये इसका अब क्या है, ये इसका माउथ होता है। क्या होता है, इसका माउथ होता है। यहाँ पे अगेन हम क्या बना रहे हैं, यहाँ पे इसके फाइव आर्म्स को बना रहे हैं जो स्टारफिश में यहाँ पे प्रेजेंट होते हैं। ये फाइव आर्म्स जो होते हैं वो कुछ इस तरह से यहाँ पे क्या होते हैं, प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। इन फाइव आर्म्स की बात करें, पांच प्रकार की भुजाओं की बात करें, और यहाँ पे ये जो सरफेस का जो डायग्राम है वो कौन सा है, मैंने कहा थ्री टू फाइव आर्म्स हो गए, ये यहाँ पे स्टारफिश है। लेकिन ये जो फिगर टू है वो क्या है, मैंने कहा ये जो फिगर टू या फिर फिगर बी है वो बेसिकली इसके वेंट्रल सरफेस को रिप्रेजेंट करते हैं। किस सरफेस को, मैंने कहा इसके वेंट्रल या फिर अधर सतह को रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। और ये जो पोर है यहाँ पर इसे क्या कहते हैं, अब इसे कहा जाएगा माउथ। क्या कहेंगे इसे, अब इसे मुख कहा जाएगा, माउथ कहा जाएगा। लेकिन इसके वेंट्रल सरफेस पे माउथ के अलावा और क्या दिखाई देता है, मैंने कहा इस तरह से जो है कुछ एक खांचनुमा जो है स्ट्रक्चर हमें दिखाई देते हैं इसके आर्म्स में। मैं इसकी बात करने वाला हूं, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट है कि ये जो स्ट्रक्चर है वो डोर्सल सरफेस का नहीं, मैं यहाँ पे ये जो स्ट्रक्चर है इसका वेंट्रल सरफेस का बना रहा हूं, ठीक है। और यहाँ पर इस तरह से जो खांचनुमा स्ट्रक्चर होते हैं इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है एम्बुलेक्रल सिस्टम। क्या कहते हैं, या फिर एम्बुलेक्रल जो इसमें स्ट्रक्चर होते हैं इसे क्या कहते हैं, नलीनुमा खांच कहा जाता है, या फिर इसे कहा जाता है एम्बुलेक्रल। क्या कहते हैं इसे, इसे कहते हैं एम्बुलेक्रल ग्रूव कहा जाता है, ठीक है। क्या कहते हैं इसे इंग्लिश में, इसे कहा जाता है इस नलीनुमा खांच जो कि इनके भुजाओं पर हमें इसके अधर सतह पे दिखाई देते हैं, इसे एम्बुलेक्रल ग्रूव कहा जाता है या फिर नलीनुमा खांच कहा जाता है, ठीक है। यहाँ पर स्टार फिश के बारे में कौन-कौन से जनरल करेक्टर्स जो है हमें देखने को मिले, हम इसके बारे में स्टडी करते हैं। यहाँ पर मैंने आपको बताया स्टार फिश में नंबर ऑफ आर्म्स कितने हैं, फाइव होते हैं, ठीक है। यहाँ पे दो डायग्राम आपको दिख रहा है, एक डायग्राम जो है इसके डोर्सल सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहा है और एक डायग्राम इसके अधर सरफेस या फिर इसे कहते हैं वेंट्रल सरफेस को रिप्रेजेंट कर रहा है। दोनों में अलग अलग कैरेक्टर देखने को मिलता है। अगर हम एनस की बात करें, एनस हमें डोर्सल सरफेस में देखने को मिलता है। माउथ की बात करें, माउथ जो होता है वो वेंट्रल सरफेस पे होता है, ठीक है। वेंट्रल सरफेस पे क्या होते हैं, नलीनुमा खांच एम्बुलेक्रल ग्रूव होता है, ठीक है। लेकिन इसके डोर्सल सरफेस पे क्या क्या होते हैं, अगर हम स्पाइंस की बात करें, अगर हम इसके एनस की बात करें, एनस के साथ साथ जो इसमें चालनी नलिका जिसे हम मेड्रीपोराइट या सीव ट्यूब कहते हैं, जिससे छना हुआ जल इनके जल संवहन तंत्र में एंटर करता है, तो यहाँ पर इस तरह के कैरेक्टर्स जो हैं हमें इस डायग्राम से देखने को मिला, ठीक है।
अब हम ये देखते हैं स्पेशली अगर हम स्पाइंस की बात करें, ठीक है, कि अगर स्पाइंस जो होते हैं स्टार फिश में किस तरह से अरेंज होते हैं, कैसे पाए जाते हैं, हम उसके बारे में स्टडी करते हैं, ठीक है, कि जो स्पाइंस है आखिर इसका अरेंजमेंट क्या होता है, मैं आपको ये बताने वाला हूँ। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, एक स्ट्रक्चर देख रहे हैं और इस स्ट्रक्चर में ये समझने की कोशिश करेंगे कि किस तरह से यहाँ पर जो कट सेक्शन लेते हैं अगर स्पाइन का, इनमें पाए जाने वाले कंटिकाओं का, तो ये हमें कुछ ऐसे दिखाई देते हैं, ठीक है। मैंने कहा सपोज ये मैंने क्या बनाया है, ये मैंने इसका स्किन का पार्ट बनाया है, ठीक है। ये क्या है, मैंने कहा ये स्किन का पार्ट है, स्टार फिश के स्किन का कट सेक्शन हम देखने वाले हैं, ठीक है। मैंने कहा ये इतना पार्ट जो होता है ये किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, मैंने कहा ये इतना पार्ट जो है वो स्किन को रिप्रेजेंट कर रहा है, इनके त्वचा को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। आप इतना जानते हैं कि त्वचा पे मुख्य रूप से कितने लेयर प्रेजेंट होते हैं। मैंने कहा यहाँ पे सपोज ये जो त्वचा है वो त्वचा का स्किन का सबसे आउटर सरफेस होता है, बाहरी सतह होता है, और इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है एपिडर्मिस। क्या कहते हैं इसे, इसे एपिडर्मिस कहते हैं, ठीक है। और देखिए इसके नीचे ही क्या प्रेजेंट होता है, यहाँ पे डर्मिस का लेयर भी क्या होगा, प्रेजेंट होगा, ठीक है। यहाँ पे हम बेसिकली ये बात कर लें कि ये डायग्राम जो है वो रिप्रेजेंट किसको कर रहा है, ठीक है। यहाँ पे हम फिगर देखने वाले हैं कि यहाँ पे बेसिकली ये फिगर जो है कट सेक्शन, ठीक है, इसका जो है काट जो हम लेते हैं इसका बेसिकली स्किन को कट करके अगर माइक्रोस्कोपिक व्यू देखें, सूक्ष्मदर्शी से स्टडी करते हैं तो हमें कैसा दिखाई देता है, मैं आपको ये बताने वाला हूं, ठीक है। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं इसका कट सेक्शन ऑफ स्टारफिश, ठीक है। अगर यहाँ पे स्टारफिश तारा मछली जिसे कहते हैं, स्टारफिश का हम क्या कर रहे हैं यहाँ पे कट सेक्शन देख रहे हैं, ठीक है। और ये कट सेक्शन में हमें क्या क्या देखने को मिला, यहाँ पे एक एपिडर्मिस है और एक क्या है, डर्मिस है। ये स्किन के क्या होते हैं, लेयर्स होते हैं, स्तर होते हैं। लेकिन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि यहाँ पे अगर हम एपिडर्मिस की बात करें तो इसका ओरिजिन कहाँ से होता है और डर्मिस का ओरिजिन कहाँ से होता है, हम ये देखते हैं। देखिए यहाँ पर एपिडर्मिस जो है इसका ओरिजिन कहाँ से होता है, बेसिकली ये होता है एक्टोडर्म से। किससे होता है, मैंने कहा इसका ओरिजिन जो है एपिडर्मिस का एक्टोडर्म से होता है। लेकिन अगर हम डर्मिस वाले पार्ट की बात करें कि डर्मिस वाले पार्ट का ओरिजिन कहाँ से होता है, तो इसकी उत्पत्ति जो है ये देखा जाता है किससे, मीजोडर्म से होता है। किससे होता है, ये मीजोडर्म से होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया, कट सेक्शन ऑफ स्टारफिश लिया और यहाँ पे इसके स्किन की बात की है, ठीक है। अब हम इस पे पाए जाने वाले स्पाइंस की बात करते हैं कि आखिर ये स्पाइंस किस किस ऑर्डर में कैसे प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए ये जो है बेसिकली इस तरह के यहाँ पे स्ट्रक्चर हमें दिखाई देते हैं, मैंने कहा ये, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर होता है ये क्या है, मैंने कहा ये इसके स्पाइंस को रिप्रेजेंट करते हैं। किसको, मैंने कहा ये इनमें पाए जाने वाले कंटिकाओं को प्रदर्शित करते हैं। स्पाइंस को ही क्या कहते हैं, स्पाइंस को ही कहा जाता है स्पाइक्यूल्स, ठीक है। और ये इसका स्पाइक्यूल्स है या फिर स्पाइन होता है, ठीक है। और ये जो स्पाइन होता है वो बेसिकली इसका वर्क क्या है, इसका फंक्शन क्या होता है। देखिए इस स्पाइन का जो फंक्शन होता है वो बेसिकली क्या होता है, मैंने कहा ये होता है प्रोटेक्शन। क्या होता है, मैंने कहा इस स्पाइन का जो फंक्शन होता है वो क्या है, मैंने कहा ये प्रोटेक्शन होता है, ठीक है। अब देखिए नेक्स्ट पर्टिकुलर वर्क की बात करते हैं, इसी के कट सेक्शन मतलब स्किन के कट सेक्शन की बात करते हैं। यहाँ पे कट सेक्शन जो है ये किसका है, मैंने कहा ये स्किन का कट सेक्शन है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर हमने स्पाइंस और स्पाइक्यूल्स की बात कर ली है। यहाँ पे सेकेंड जो लेयर यहाँ पे दिखाई देता है इसे क्या कहते हैं, बेसिकली इसे क्या कहा जाता है, हम ये बात करने वाले हैं। इसके इस सेकेंड लेयर को क्या कहते हैं, मैंने कहा इस तरह से यहाँ पे कुछ स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और ये जो स्ट्रक्चर है वो किसको रिप्रेजेंट करता है, मैंने कहा इस स्ट्रक्चर को क्या कहा जाता है, इसको कहते हैं पेडिसिलेरी। क्या कहते हैं इसे, इसे कहा जाता है पेडिसिलेरी कहते हैं। अब हम ये देखते हैं कि आखिर ये पेडिसिलेरी का वर्क क्या होता है, ठीक है। ये देखिए इसमें जो पेडिसिलेरी होता है वो बेसिकली क्या वर्क करते हैं, ये इनके सतह को, ये इनके शरीर के सतह को या फिर त्वचा के सतह को क्लीन करते हैं, मतलब इसको साफ करने के लिए क्या होते हैं, रिस्पॉन्सिबल होते हैं। मैंने कहा ये क्या करते हैं, ये क्लीनिंग का वर्क होता है, ठीक है, पेडिसिलेरी का। लेकिन ये जो पेडिसिलेरी है वो बने किससे होते हैं, मैंने कहा यहाँ पर जो पेडिसिलेरी होते हैं वो बेसिकली थ्री टाइप्स के जो हैं कंटिकाओं से बने होते हैं। और ये जो कंटिकाएं हैं, मैंने यहाँ पे सपोज यहाँ पे वन रिप्रेजेंट किया, यहाँ पे टू रिप्रेजेंट किया और यहाँ पे क्या है थ्री रिप्रेजेंट किया, ठीक है। कितने स्पाइन से बने होते हैं ये पेडिसिलेरी, थ्री स्पाइन से बने होते हैं। लेकिन इस तरह के स्पाइन्स का जो केमिकल कंपोजिशन होता है, मतलब जो रासायनिक संगठन होता है वो क्या होता है, मैंने कहा इस तरह के स्पाइन्स का जो रासायनिक संगठन होता है वो होता है कैल्शियम कार्बोनेट। क्या होता है ये, मैंने कहा ये कैल्शियम कार्बोनेट होता है, ठीक है। हमने यहाँ पे किसकी बात की, स्पाइन्स की बात की है, पेडिसिलेरी की बात की है, जो बेसिकली इनके त्वचा को साफ करने के लिए, उसको क्लीन करने के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ठीक है। यहाँ पे नेक्स्ट क्या होता है, नेक्स्ट स्ट्रक्चर की बात करते हैं कि यहाँ पे नेक्स्ट स्ट्रक्चर जो होता है वो क्या प्रेजेंट होता है, ठीक है। हम यहाँ पे बात करने वाले हैं कि कुछ ऐसे ही स्ट्रक्चर यहाँ पे देखने को मिलते हैं। और ये जो स्ट्रक्चर आपको दिख रहा है ये बेसिकली क्या है, ये जो है इसके डर्मल ब्रैंकी होते हैं। क्या होते हैं, मैंने कहा इसके स्किन पर ही एक और स्ट्रक्चर प्रेजेंट होता है, इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है डर्मल ब्रैंकी। क्या कहते हैं इसे, इसे डर्मल ब्रैंकी कहते हैं। और ये जो डर्मल ब्रैंकी है इसका वर्क क्या होता है, मैंने कहा ये जो डर्मल ब्रैंकी होता है इसका कार्य क्या होता है, मैंने कहा इसका कार्य होता है गैसियस एक्सचेंजेस। ये किस काम में आते हैं, मैंने कहा ये गैसियस एक्सचेंज में काम आते हैं, मतलब बेसिकली हम ये कह सकते हैं कि गैसीय विनिमय में काम आते हैं। किस काम आते हैं ये, ये गैसीय विनिमय में काम आते हैं। और इनमें जो गैसियस एक्सचेंजेस होते हैं इसके बारे में हम स्टडी कर लें कि ये जो गैसों का जो विनिमय होता है वो बेसिकली इसे क्या कहते हैं, इसे ही हम कहते हैं रेस्पिरेशन। क्या कहते हैं इसे? इसे रेस्पिरेशन या श्वसन कहा जाता है, ठीक है। हमने इस एक सिंगल डायग्राम में क्या डिस्कस किया है, मैंने यहाँ पे स्टारफिश में पाए जाने वाले जो यहाँ पे स्पाइन होता है उसको स्टडी करने के लिए इसके स्किन को क्या किया, मैंने कहा इसके स्किन को माइक्रोस्कोप में कट सेक्शन लिया, ठीक है। इसके स्किन में क्या दिखाई देते हैं, मैंने कहा ये जो बेसिक स्ट्रक्चर होते हैं इसे क्या कहते हैं, स्पाइंस कहते हैं या स्पाइक्यूल्स कहते हैं। और ये जो स्पाइंस होते हैं या जो स्पाइक्यूल्स होते हैं इसका फंक्शन क्या होता है, मैंने कहा इसका फंक्शन होता है प्रोटेक्शन का। लेकिन यहाँ पे जो सेकेंड लेयर आपको दिखाई दे रही है इसका फंक्शन क्या होता है, मैंने कहा ये पेडिसिलरी होते हैं और तीन प्रकार के कैल्शियम कार्बोनेट से बने हुए कंटिकाओं से बने होते हैं, ठीक है। ये थर्ड जो स्ट्रक्चर आपको दिखाई दे रहा है इसे क्या कहते हैं, इसे कहा जाता है डर्मल ब्रैंकी। क्या कहते हैं इसे? इसे डर्मल ब्रैंकी कहते हैं। और dermal branchiae is responsible for the gaseous exchanges, गैसों के विनिमय में क्या आते हैं, इसमें जिम्मेदार होते हैं, ठीक है। इसी गैसियस विनिमय को क्या कहा जाता है, श्वसन कहा जाता है, रेस्पिरेशन कहा जाता है। लेकिन एक और इंपॉर्टेंट पॉइंट ये था कि ये जो मैंने स्किन का जो पर्टिकुलर पार्ट बताया है, ये त्वचा में जो स्तर पाए जाते हैं, जो लेयर्स पाए जाते हैं, बेसिकली ये जो लेयर है कौन से, मैंने कहा जो आउटर मोस्ट लेयर है, सबसे बाहर का जो स्तर होता है इसे एपिडर्मिस कहते हैं। और यहाँ पे नीचे जो है वो क्या प्रेजेंट होता है, डर्मिस प्रेजेंट होता है, ठीक है। एपिडर्मिस एक्टोडर्म से ओरिजिन शो करते हैं और डर्मिस जो होता है वो मेसोडर्म से ओरिजिन शो करते हैं। सो हमने इस लेक्चर में MOLLUSCA PHYLUM जो है उसके क्लासिफिकेशन को भी स्टडी किया और MOLLUSCA PHYLUM को क्लासिफिकेशन मतलब सिक्स क्लासेस को विद द एग्जांपल स्टडी करने के बाद हमने स्टार्ट किया इकाइनोडर्मेटा PHYLUM. मैंने इकाइनोडर्मेटा का मीनिंग क्या होता है वो बताया। बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन में हमने जो है बेसिकली लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से लेकर के सेगमेंटेशन तक बात की, ठीक है, कि कौन कौन से यहाँ पे पॉइंट देखने को मिलते हैं, जहाँ पे आपने देखा कि ये पहले ऐसे PHYLUM है जिसमें जो है यूसिलोमेट तो होते हैं, लेकिन यूसिलोमेट में किस प्रकार का सबसे एडवांस टाइप का जो सिलोम होता है वो देखा गया था सबसे पहले उद्विकास की कड़ी में, जिसे हम कहते हैं एंटेरोसिलोमेट, ठीक है। बेसिस ऑफ क्लासिफिकेशन के बाद मैंने प्रीवियस डायग्राम में आपको बताया था कि अगर हम स्टार फिश के डोर्सल सरफेस से स्टडी करें कि स्टार फिश में क्या क्या दिखाई देता है, तो आपने देखा कि इसके डोर्सल सरफेस पे एनस दिखता है, इसके आर्म्स पे जो है हमें कुछ एक अनियमित उभार दिखाई देते हैं, इसे क्या कहते हैं, स्पाइंस कहते हैं या फिर ट्यूबरकल कहते हैं। इसके साथ साथ आपको वहां पे सीव ट्यूब दिखाई दे रहे थे, ठीक है। लेकिन हमने जब वेंट्रल सरफेस के डायग्राम की बात की, वहां पर हमें माउथ दिखाई देता है, कुछ एक नलीनुमा खांच दिखाई देते हैं, एम्बुलेक्रल ग्रुप दिखाई देते हैं। और इस एक पर्टिकुलर जो है इस डायग्राम में क्या बताया है मैंने, स्किन के बारे में बताया है, ठीक है। और यहाँ पे अलग अलग कार्य भी आपने देखा, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे स्टार फिश में रेस्पिरेशन किससे होगा, तो आपने देखा यहाँ पे रेस्पिरेशन के लिए डर्मल ब्रेंकी होते हैं, ठीक है। ये श्वसन के लिए पाए जाने वाले संरचना होते हैं जो स्पेशल स्ट्रक्चर होते हैं for the respiration which are present in the बेसिकली स्टारफिश, ठीक है। यहाँ पे तारा मछली में डर्मल ब्रेंकी से क्या होगा, गैसियस एक्सचेंज या रेस्पिरेशन होगा, ये भी आपने स्टडी किया, ठीक है। सो बेसिकली इन सारे पॉइंट को स्टडी हमने कर लिया है। हमारा जो नेक्स्ट लेक्चर होगा, हम नेक्स्ट लेक्चर में क्या पढ़ेंगे, इसी इकाइनोडर्मेटा PHYLUM के स्पेशल करेक्टर और भी हैं जिसे हमें पढ़ना है, जैसे इसके वाटर वेस्कुलर सिस्टम के बारे में पढ़ना है। वाटर वेस्कुलर सिस्टम के साथ साथ हमें ये पढ़ना है कि आखिर इकाइनोडर्मेटा में कौन से ऐसे कैरेक्टर्स होते हैं जिसे कहा जाता है, जिसके आधार पर यह कहा जाता है कि इकाइनोडर्मेटा के जो मेंबर्स होते हैं उसमें कुछ एक एडवांस कॉर्डेट करेक्टर होते हैं। मतलब इकाइनोडर्मेटा जो है बेसिकली अब वो लेवल आ गया है उद्विकास में जिसके बाद जो है कॉर्डेटा जो है उसके PHYLUM के जो मेंबर्स हैं उसका एवोल्यूशन होने वाला है। लेकिन उनके कैरेक्टर मतलब कॉर्डेटा के कुछ एक कैरेक्टर जो हैं यहीं से इसी PHYLUM से हमें देखने को मिलते हैं, इकाइनोडर्मेटा से ही। हम ये भी बात करेंगे ऐसे कौन कौन से कैरेक्टर्स होते हैं जो कि कॉर्डेटा से सिमिलरिटीज को शो करते हैं, कौन कौन से एडवांस कॉर्डेट कैरेक्टर को ये जो इकाइनोडर्मेटा के जो मेंबर्स होते हैं वो कंटेन करते हैं। साथ साथ इसके बायोलॉजिकल प्रोसेस या लाइफ प्रोसेस के बारे में डिस्कस करेंगे और इसके क्लासिफिकेशन को भी स्टडी करेंगे, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय राजधानी।